सोचने का समय गया उठोली को इदिहास नया सोचने का समय गया उठोली को अदिहास नया भारत देश में एक बड़ा अभियान चल पड़ा है भारत स्वाविमान का उसके बारे में आपसे बात करने आया हूँ और मेरा आनन्द दो गुना आज इसलिए भी है कि मेरे उपरार्शी वाद देने के लिए मेरे गुरु तुल्ले माता पिता भी दोनों मेरे साथे हां मजूद है उनकी उपस्थिती को प्रणाम करता हूँ भाव से शरनिस पर्ष करता हूँ भारत स्वाइमान का जो अभ्यान चला है परंपुजनिय स्वामी रामदेव जी ने शुरू किया है ये अभ्यान पांच जन्वरी 2009 को इस्थापित हुआ है और बहुत तेजी के साथ पूरे देश में फैल रहा है लगबग 6 महिने अभी हुए हैं इस अभ्यान को शुरू हुए और ढ़ाई लाग से जादा हमारे कार्यकरता पूरे देश में तयार हुए है और अगले 6 महिने में करीब 11,50,000 कार्यकरता तयार हो जाएंगे ऐसा विश्वास है इसके अलावा परोग शुरूप से हमें काम में मदद देने के लिए सहयोगियों की संख्या करोडों में हैं इस देश में लगबग 5 करोड से जादा हमारे सहयोगी तयार हो रहे हैं इस काम में हमारे लिए तन मंधन से मदद देने के लिए इस अभियान को क्यों शुरू किया है इसकी जरूरत क्या है भारत देश की आज़ादी के 62 साल के बाद इस तरह का काम करने का महत तो क्या है ये सब बड़े प्रशन है कोशिश करूँगा कि मेरे व्याख्यान से उनका जवाब मिल सके और मेरे व्याख्यान के बाद मैं आपको भरपूर समय दूँगा प्रशन उत्तर करने के लिए आप जितनी देर यहाँ प्रशन करना चाहेंगे मैं यहाँ बैठूँगा आपके प्रशनों का उत्तर देने की कोशिश करूँगा भारत स्वाइमान का अभयान जो शुरू हुआ है वो क्यों हुआ है और यह अभयान क्या है हम क्या करना चाहते हैं हमारा उद्देश यह क्या है हमारी नीतियां क्या है इन सब बातों को शुरू करने से पहले देश के बारे में थोड़ी जानकारी आप से कहना चाहता हूँ अपने भारत देश की आज की जो वरतमान परिस्थिती है बड़ी भयावए है देश की एक दशा और दिशा दोनों ही ठीक नहीं है हमारे भारत की जो दशा है बहुत खराब है आजादी के 62 साल के बाद इतनी खराब इस्थिती किसी देश की हो सकती है ये सुनकर बहुत अफसोस मन में होता है और ये एक ऐसे देश के बारे में अफसोस होता है जिस देश में महात्मा गांदी, सरदार भगत सिंग, उधम सिंग, चंदरशेकर आजार, तांतियां टूपे नाना सहाब पेशवा, नाना फड़नवीज, जहासी रानी लक्षवीबाई, रानी जलकारीवाई, कित्तूर चनम्मा, रानी दुरगावती ऐसे महान महान करांतिवीरों की जनमिस्थली, कर्मिस्थली जो देश रहा उस देश के बारे में ये जान और सोचकर बहुत अफसोस होता है कि इतनी खराब हालत है हमारे महापुर्शों के नाम लेना शुरू करें तो श्री राम, श्री करश्न, महावीर, गौतम, बुद्ध, नानक सहाब हमारे देश में दक्षण में हुए तिरवलूवर, सूरदास, तुलसी दास, कबीर दास ऐसे अनेक अनेक महापुर्शों की जनमिस्थली और कर्मिस्थली भारत उसकी आज की दशा देखकर बहुत अफसोस और दुख होता है कभी इस देश में राम राजी रहा, कभी इस देश में क्रश्न राजी रहा राम राजी के बारे में आप सभी जाते हैं, देहिक, देविक, भौतिक तापा, राम राजी में कदोन अव्यापा मैंने भगवान शरी राम की राजय की इस्थति ऐसी रही है कि दैविक दुख, दैहिक दुख और भातिक दुख कभी किसी को नहीं रहा और ये तीन तरह के ये दुख जीवन में सबसे बड़े होते हैं कभी नहीं रहे इस देश में, ऐसा राजी कभी चलता रहा जिस देश में, आज उस राजी में हर व्यक्ती को देहिक दुख, हर व्यक्ती को देविक दुख, हर व्यक्ती को भौतिक दुख हो गया, तो यह तो बिलकुल उल्टा हो गया, क्या हो गया हमारे देश को? कौन सी ऐसी विपताने घेरा, कौन सी ऐसी हमारी कर्म हिंता की इस्थती बनी है, क्या हो गया है, जो हम इतनी दारून इस्थती में है जिस भारत में शिरी राम ने कभी साशन किया और राम राज में कभी कोई गरीब नहीं, भुकमरी का शिकार नहीं, कोई चोरी नहीं करता, कोई डकेती नहीं डालता, किसी को फासी नहीं देनी पड़ती, कोई अपराद नहीं होता ऐसा आदर्श राज्य जिस देश में रहा हो उस देश के आज के राज्य की व्यवस्था बहुत शोचनिय है बहुत ज्यादा दुरगती पून है कुछ छोटी छोटी बात आंकडे में करूँ तो वो कुछ ऐसी बाते हैं 115 करोड की आबादी का देश है और इस 115 करोड की आबादी के देश में 84 करोड लोग इतने गरीब हैं जिनके पास एक दिन में खर्च करने के लिए 20 रुपया नहीं इतनी दारुन स्थती है इस देश हमारे भारत देश की जो सरकार चल रही है इस समय उसके प्रदान मंतरी है Dr. Manmohan Singh Dr. Manmohan Singh के एक बहुत अच्छे मित्र है उनका नाम है प्रोफेसर अर्जुन सेन गुपता बहुत बड़े अर्थ शास्तरी है आर्थिक विशय के बड़े विशय शक्र के माने जाते हैं प्रोफेसर अर्जुन सेन गुपता हमारे देश की सरकार का एक बड़ा विभाग होता है जिसका नाम है योजना विभाग प्लैनिंग डिपार्टमेंट पंच वार्षिक योजनाएं जहां से बनती हैं उस विभाग के सालों साल उपाध्यक्ष रहे प्रोफेसर अर्जुन सेन गुपता श्रीमति इंद्रा गांदी जब इस देश में प्रधान मंत्री हुआ करती थी तो उनके आर्थिक सलहकार रहे प्रोफेसर अर्जुन सेन गुपता बंगाल की सरकार के सालों साल वित्त मंत्री रहे प्रोफेसर अर्जुन सेन गुपता दुनिया के कम से कम 25 से ज़्यादा विश्व विद्यालियों के विजिटिंग प्रोफिसर हैं प्रोफिसर अर्जुन सेन गुपता Oxford University में लेक्शर के लिए जाते हैं Cambridge में जाते हैं Pennsylvania में जाते हैं पहले लगवग 5 साल हो गया और उनको ये कहा था कि भारत की आज़ादी के 62 साल के बाद गरीबी की इस्तिती क्या है इसका पता लगाईए इस पर अध्यन करिए प्रोफिसर अर्जुन सेन गुपता ने 5 साल अध्यन किया अध्यन करने के बाद एक बड़ी रिपोर्ट तैयार की है जो करीब 700 पेज की है पूरी रिपोर्ट तो नहीं सुना सकता समय की बहुत कमी है लेकिन उस रिपोर्ट का सबसे मुख्य अंश मैं आपसे कहना चाहता हूँ वो ये कि प्रोफसर अरजुन से इन गुपता ने रिपोर्ट में लिखा कि मुझे इतनी हैरानी है इतना अफसोस है इतना दुख है ये कहते हुए कि आजादी के 62 साल के बाद इस देश के विकास का काम बिल्कुल ना के बराबर हुआ है ये एक बहुत विद्वान प्रोफसर कह रहा है उनका किसी पारटी से कोई लेना देना नहीं है इस समय है वो कह रहे हैं कि विकास का काम बिल्कुल ना के बराबर हुआ है लगभग विकास नहीं हुआ है क्यों वो ये कहते हैं कि जब आज़ादी आई 1947 में तो चार करोड लोग गरीब थे और जनसंख्या उस समय लगबग 33 करोड थी अब आज़ादी के 62 साल के बाद जनसंख्या 115 करोड हो गई और गरीबों की संख्या 84 करोड हो गई माने आज़ादी के 62 साल में गरीबी बहुत तेजी से बढ़ है इस देश में अंग्रेजों के जमाने में गरीबी आयी थी उसका कारण था कि अंग्रेज हिंदुस्तान का धन और संपत्ति सब लूट कर ले गए इसलिए गरीबी आगई इस तेश में लेकिन अंग्रेजों के जाने के बाद क्या हो गया इस देश को इतनी गरीबी कहां से आ गई इस देश में अगर गरीबी को हम ऐसा मान लें कि जन संख्या के हिसाब से बढ़ती है हमारे देश में कुछ अर्थ शास्त्री हैं जो यह तरक देते हैं कि जितनी संख्या कि तो जन संख्या हमारी 523 गुनी बढ़ी है लगबाल 3 lucky चैई तो 12 करोड़ लोग गरीब होने चाईए अब 84 करोड़ कहां से आगय। और 84 करोड लोगों की गरीबी भी इतनी भयंकर है कि इन में से लगभग 20 करोड लोग तो इतने गरीब है जो 15 रूपए एक दिन में खर्च नहीं कर सकते लगभग हमारे देश में 20 करोड लोग एक दिन में 15 रूपए खर्च नहीं कर सकते 12 करोड लोग ऐसे हैं जो एक दिन में 7 रुपए खर्च नहीं कर सकते और करीब करीब 10 से 11 करोड ऐसे हैं जो एक दिन में 5 रुपए खर्च नहीं कर सकते इतनी गरीब ही हमारे देश में है अगर जनसंख्या की हिसाब जोड़े 34 करोड की जनसंख्या डबल कर दो 78 करोड हो जा इस देश में तो प्रफसर अर्जुन सेन गुपता ने अपनी रिपोर्ट में एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा किया है इस देश की प्रसाशन व्यवस्था पर कि 62 साल में हमारे साशन और प्रसाशन ने किया क्या गरीबी कम होने की बजाएं और तेजी से बढ़ गए हमारे देश की सरकार हर दस साल पर जन संख्या का आंकलन कराती है जिसको आप जन गणना कहते हैं जन गणना जब पिछली बार हुई 2001 में और अब होगी 2011 में तो 2001 की जन गणना के समय सरकार ने कहा कि इस देश में 20 करोड लोग हैं जो बेरोजगार हैं जिनके पास कोई काम नह हैं और 40 करोड लोग ऐसे हैं जो अर्ध बेरोजगार हैं अर्ध बेरोजगार से मतलब किसी को साल में एक महीने काम मिल जाता है किसी को साल में दो महीने काम मिल जाता है जब फसल की कटाई होती है तो कुसको मजदूरी मिल जाती है जब फसल को शहरों से मन्डियों में करोड़ा काम मिल जाता है कभी गाओं में कुछ काम नहीं है तो लोग इटפटे पर जाकर नौकरी कर लेते हैं साल में दू-तीन महीने-चार महीने उनको काम मिल जाता है कभी रिक्षा चला लेते हैं कभी ठेला लगा लेते हैं कभी रेहडी लगा लेते हैं कभी फुटपात पर अपनी दुकान सजा लेते हैं इस तरह का काम करने वाले 40 करोड लोग हैं इस देश में उनको अर्ध बेरोजगारों में गिना जाता है तो अर्ध बेरोजगा 40 करोड हैं पूरु बेरोजगार 20 करोड हैं माने लगबское 60 करोड लोग हैं जिन को कोई सम्मान नहीं है इस देश में जिंदा रहने के लिए क्योंकि रोजगार भ्हुंग सम्मान कि इन को आज कल हमारी सरकार के द्वारा कुछ काम दिया जाता है सौ रूपई रोज का तीन महीने तक साल में आप जानते हैं कि यूजना चल रही है भारत सरकार की ग्रामी और विकास के लिए तो उसमें तीन महीने काम मिलता है और वो काम भी ऐसा विचितरे खड़ा खोदो फिर मिट्टी डालो इसी का काम दे देते हैं 100 रूपई रोज का इतना अपमान जनक है वहीं खड़ा खोदा थोड़ी दिर में उसी पर मिट्टी डलवाते रहते हैं क्योंकि उनके पास सच में कोई उत्पादक काम नहीं है किसी तरह से बेगार टालने वाली इस्तिती है वो भी इनी 60 करोड में शामिल है तो आजदी के बाद हमने किया क्या है इस देश के साथ 60 करोड लोगों को आज तक हम काम नहीं दे पाए रोजगार नहीं दे पाए फिर आप बोलेंगे कुछ लोगों को तो रोजगार मिला हुआ है इस देश में हां मिला हुआ है हमारे देश की सेना में काम करने वाले जो सेनिक हैं थल सेना, जल सेना, वायू सेना में लगबग 20 लाग के आसपास हैं कुल 14 लाग तो आर्मी में हैं बाकी एर फोर्स और नेवी में फिर आर्ध सेनिक बल हैं हमारे देश में Border Security Forces और CRPF वगरा है वो 35-40 लाख हैं फिर हमारी रेलवे में 15 लाख लोग काम करते हैं फिर बैंकों में करीब 17 लाख लोग काम करते हैं फिर बीमा कमपनियों में कुछ 12-13 लाख लोग काम करते हैं फिर बारत के पबलिक सेक्टर में कुछ लोग काम करते हैं फिर सरकारी नौकरियों में काम करते हैं फिर राज्य सरकारी नौकरियों में काम करते हैं ऐसे कुल लोग अगर मिला दिये जाएं उपर से नीचे तक प्रधान मंत्री से लेकर और चतुर्थ क्लास करमचारी तक तो भारत के 35 राज्यों में कुल जमा दो करोड़ लोग हैं ऐस करना पड़े लेकिन उनकी तंखा बदस्तूर रहने वाली है और यही दो करोड लोग हैं इस देश में जिनको TA मिलता है जिनको DA मिलता है जिनको HR मिलता है और उनका TA DA HR समय के हिसाब से बढ़ता रहता है अगर हमारे देश में inflation बढ़ गया मुद्रा इस्वीती जिसको आप कहते हैं तो उनका TA बढ़ जाएगा अगर inflation बढ़ गया तो TA बढ़ जाएगा अगर inflation बढ़ गया तो HR बढ़ जाएगा उनके दूसरे allowances उनको मिल जाएगे मतलब कहने का सीधा सा ये है कि 115 करोड के हिंदुस्तान में 2 करोड लोगों की जिंदगी बड़े मजे की एश की आराम की और आनंद की है 2 करोड लोग बाकी सब भिकमंगों की हालत में और ये जो 2 करोड लोग हैं इन में मैंने इनको भी शामिल कर रखा है टाटा, बिरला, डाल्मिया, धिरुभाई, अंबानी, नुसली, वाडिया, गोइनका, मुकेश अंबानी, अनिलंबानी इनको भी शामिल कर रखा है अब कैसा हिंदुस्तान बना है 62 साल की आजादी में एक दिन में रिलाइंस कंपनी के बैलन्स शीट पढ़ रहा था उनके कुछ डेटा निकाल रहा था, आंकडे निकाल रहा था तो पता चला कि मुकेश अंबानी और अनिलंबानी दोनों की एक मिनट की आमंदनी बीस हजार रुपए है एक मिनट की आमंदनी, मिला के नहीं, अलग-अलग मुकेश अम्बानी की एक मिनट की आमंदनी बीस हजार है एक मिनट की तो पूरे दिन की आमंदनी बारे से तेरे लाग के आसपास निकलती अब मुकेश अम्बानी और अने लंबानी है जिनकी एक मिनट की आमंदनी बीस हजार है और 84 करोड लोग इस देश में हैं जिनकी एक दिन की आमंदनी 20 रुपई से कम है ऐसा देश हमने बनाया अगर इसको किसी मुहावरे में कहना पड़े तो कुछ ऐसा ही देश है ये कि संपत्ति और समरुद्धी के कुछ थोड़े बहुत टापू बन गए है बाकी गरीबी का महा सागर और दलदल इस देश में लहरा रहा है आप मेंसे भी जो लोग यहां बैठे हैं काफी 80-90 प्रतिशत आप मेंसे वही लोग हैं वो जो दो करोड वाली श्रणी में आते हैं हाँ आप लोग 84 करोड वालों मेंसे नहीं हैं उनको तो सुबह को खाकर शाम कीजी और शाम को खाकर अगले सुबह की इसी चिंता में जिंदगी बीचती है तो हमने किया क्या है इस देश में आजादी के बाद ये बड़ा प्रशन खड़ा हुआ है और हमारे देश की संसद अब इस मुद्धे पर बहस करने को तयार नहीं है प्रफिसर अरजुन सेन गुपता को मैं दो बार मिला ये रिपोर्ट आने के बाद और मैंने उनसे कहा कि आपकी रिपोर्ट आ गई हाँ आ गई आपने संसद को दे दिया हाँ दे दिया प्राइम मिनिस्टर को दे दिया हाँ दे दिया आगे क्या तो उनने का आगे क्या वो कूड़े की टोकरी में चली गई आगे क्या जैसे सब रिपोर्ट आती है और चली जाती है तो मैंने का अगर पूळे की टोकरी में ही डालना था तो आपने 5 साल इतनी महनत क्यों की तो हुआ ने का मैंने महनत सिर्फ इसलिये की की देश के लोगों की आखें खोल सकों की हुआ क्या 62 साल में हम तो 62 साल में यह मान के बैठे हैं कि देश ने बड़ी तरक्की कर लिए बड़ा विकास कर लिया इस देश ने और हमारे तरक्की और विकास को हम नापते कहां से हैं बड़े बड़े flyover बन गए है छे लेन की सड़क बन गई है प्रधानमंतरी सड़क योजना चत्रुभुज वो जो है गोल्डन क्वैडिलेटरल और फिर गोल्डन ट्राइंगल ये सब बन गए है बड़े-बड़े फाइव स्टार होटल बन गए है बड़े-बड़े मॉल्स बन गए है शॉपिंग कॉम्पलेक्स हो गए है कहीं-कहीं श किन अगर जन्संक्या की बड़ोत्री के हिसाब से इसको निकाल रदेखना शुरू करें तो ये । ये बिल्कल शूनिय के नजदीक नज़र आता है नेगलिजिबल नज़र आता है जन्संक्या व्रधी के हिसाब से देख़े तो दूसरा हिस्सा ही है जो बहुत बड़ा नजर आता है गरीबी भुकमरी बेकारी का तो प्रफिसर अरजुन सेन गुपता कमिशन की रिपोर्ट पढ़ने के बाद मेरे की मेरी तो बहुत बेचनी बढ़ गई कि ये हुआ क्या हमारे या हम तो ये मानते थे कि 62 साल सरकार ने बहुत काम कर दिया लेकिन रिपोर्ट ने तो सरकार की सारी पोल खोल दे और वो रिपोर्ट कोई ऐसे आदमी की होती जो साधरण है कोई राजनेता अगर उस रिपोर्ट को बनाता तो मैं कत यह आपके सामने ये बात कहने के लिए नहीं आता क्योंकि राजनेताओं की बातों पर भरोसा कर पाना अब हमारे लिए संभव नहीं रहा है हां किसी पारिटी के अध्यक्ष ने ये कहा होता उपाध्यक्ष ने कहा होता संसत में बैठे हुए MPs या MLS विधाइका में बैठे हुए हम कभी बात ही नहीं करते क्योंकि उनकी बातों पर तो बात करना ही मूरुखता है लेकिन एक बड़े विद्वान व्यक्ती के द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट जिसने सारी दुनिया में अपना लोहा मनवाया है और वो इमानदार और निस्वार्थ भाव से इस बात में लगा हुआ है कि आज़ादी के 62 साल इस देश में हुआ क्या ये जानना चाहिए वो बताने के लिए ये रिपोर्ट उन्होंने तैयार किये गरीबी मिटी नहीं बहुत बढ़ गई बेरोजगारी खतम नहीं हुई बहुत बढ़ गई लोगों की भुकमरी भी कम नहीं हुई बहुत बढ़ गई आपको शायद मालूम है या नई 20 करोड लोग इस देश में भूके पेट सोते हैं रोज रात को हमारी सरकार के आकड़े हैं और उस रिपोर्ट में भी ये जान करिए 20 करोड लोग भूके सोते हैं आदे से जादा बच्चे जो जनम लेते हैं इस देश में वो अपनी उमर के तीसरे महिने में मर जाते हैं क्योंकि उनकी मां उनको दूद पिलाने की स्थिति में नहीं होती क्योंकि मां के शरीर में दूद नहीं बनता क्योंकि मां को संपून भोजन नहीं मिलता खुराक नहीं मिलती आदे से जादा बच्चे तीसरे महिने उमर तक पहुँचते मर जाते आजादी के 62 साल हो गए हमारे देश की 50 प्रतिशत आबादी अभी भी अनपड़ है निरक्षर है जिसको पढ़ाई लिखाई के बारे में कुछ पता ने क्योंकि स्कूल नहीं, कॉलेज नहीं हमारे देश में अगर आखड़ों में आप देखेंगे तो इसकूलों की संख्या लगबग 13 लाख है लेकिन जब मैंने ज़्यादा बारीकी से देखना शुरू किया तो इन 13 लाख इसकूलों में 90 प्रतिशत इसकूल ऐसे हैं जहां विद्यार्थियों के लिए टॉइलेट और बाथरूम की व्यवस्था नहीं है, मूत्राले नहीं है, संडास घर नहीं जिन इसकूलों में मूत्राले ना हो, संडास घर ना हो, वहां बिल्डिंग कैसी होगी आप अंदासा लगा सकते हमारे देश में जितने विद्यार्थी कक्षा एक में पढ़ने के लिए भरती होते हैं, कक्षा आठ तक आते आते आधे विद्यार्थी उसमें से निकल जाते हैं जिनको अंग्रेजी में कहते हैं ड्रॉप आउट्स, आधे से जाला और जो उच्च सिक्षा के द्वारे तैयार होके निकल आते हैं, 35 से 40 लाख विद्यार्थी हर साल इस देश में ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट होते हैं, वो बेरोजगारों की भीड में शामिल हो जाते हैं, क्योंकि उनके पास रोजगार की कोई वेवस्ता ने इससे भी जादा दारुन की इस्तिती, दुख की इस्तिती इस देश में ये है, कि जन संक्या की सबसे जादा बढ़ोतरी ग्रामियों इन इलाके में हैं, गाओं में जन संक्या जादा बढ़ रही हैं, और वहीं पर काम करने के अवसर सबसे जादा खतम हो रहे हैं, दिन आस्ट्रेलिया हर साल इस देश में जुड़ जाता है आस्ट्रेलिया की पूरी आबादी एक करोड़ सी लाग की है तो एक आस्ट्रेलिया नाम का देश हर साल इस देश में जुड़ जाता है एक करोड़ सी लाग नए बच्चे पैदा हो जाते हैं और हर साल हमें 1 करोड 80 लाख नई रोजगार की जरूरत है लेकिन हर साल इस देश में 25 से 30 लाख रोजगार जो पहले से मिले हुए हैं वो खतम होते जाते नई रोजगार तो सवाले ने अब समस्या क्या है गाओं में जलसंग क्या जादा बढ़ती है खेती होगी जमीन गाओं में हैं नहीं 14 करोड हेक्टेर कुल जमीन है जहां पर खेती होती है इस देश में 70 करोड एकड के बराबर अब 70 करोड एकड जमीन पर हर साल 1 करोड 80 लाख लोगों का बोज़ा बढ़ता जाए तो ये जमीन कितने दिन बरदाश्ट करेगी बरसाल एक करोड नए किसान तयार हो जाते हैं इस देश में उनके लिए जमीन कहां से आए खेती करने के लिए तो परिणाम क्या होता है गाओं में बोज़ा बढ़ता है जमीन पर तो लोग गाओं से शहर भागते हैं रोजी रोटी की तलाश में शहर में जुगी जहुंपडियां बढ़ती चली जाती गाओं से जो लोग विस्थापितों के शहर में आते हैं वो जुगी जहुंपडियों की संख्या बढ़ाते और हमारे हर बड़े शहर में आप जाकर देख सकते हैं एक विशाल जुगी जहुंपडी रहती है कभी बंबई जाने का मौका मिले तो चले जाईए एशिया खंड की सबसे बड़ी जुग्डी जौपडी बंबई में है धारावी और बंबई शहर की 65 प्रतिशत आवादी जुग्डी जौपडी में रहती दिल्ली चले जाएए, मदरास चले जाएए, बैंगलोर चले जाएए हर शहर में आपको दिखाई देगा 60 प्रतिशत, 65 प्रतिशत आबादी या तो फुटपाथ पर है या जुगी जौपड़ी में एसे इस्थान पर हमारे देश की 65 प्रतिशत आबादी रहती है जिस इस्थान पर आप एक मिनट खड़े नहीं हो सकते इतनी गंदगी होती है जुगी जौपड़ियों की जिन्दगी एक मिनट आप बिना रूमाल नाक पर रखे खड़े नहीं हो सकते इतनी तेज बदबु होती है इतना कीचड़ होता है कुट्टे भी वहीं होते हैं कीचड़ भी वहीं होता है आदमी भी वहीं होते हैं और वो लोग साल दल साल अपनी जिन्दगी बिताते रहते हैं सड़क के किनारे बड़े बड़े पाइप पड़े रहते हैं सरकार की कुछ योजनाओं में काम आने के लिए उन पाइप में रहकर 20-20 साल गुजारे हुए परिवारों को मैंने देखा है पाइप में रहकर गोल पाइप कॉंक्रीट के सड़क के किनारे पड़े रहे बारिश आती है तो आप जैसे लोग बहुत खुशी मनाते हैं कि भगवान की करपा हो रही है जो फुटपात पर रहते हैं वो रात दिन भगवान को गाली देते हैं कि वो सोएं कहां 65 प्रतिशत आबादी ऐसी है जो बारिश आने पर खुश नहीं होती वो भगवान को गाली देते हैं क्योंकि सोने वाली जमीन उनकी गीली हो जाती है हुआ क्या फिर इस देश में क्या हुआ 62 साल हमने इतने विकास की योजनाएं बनाई क्या हो गया इस देश को बनियादी जरूरतें पूरी करने का मौका मिलता है 7 करोड परिवार हैं सिर्फ जिनकी बनियादी जरूरतें पूरी होती है बनियादी जरूरतें माने उनके पास बिजली है उनके पास सिक्षा है उनके पास बीमार होने के बाद डॉक्टर की व्यवस्था है इलाज की व्यवस्ता है सिर्फ 7 करोड परिवार बाकी 14 से 15 करोड परिवारों के पास तो वो भी नहीं है बुनियादी जरूरत हैं पूरी करने का कोई रास्ता नहीं ना उनके पास सिक्षा है ना स्वास्त है ना चिकित्सा है ना डॉक्टर है ना दवाएं 6,38,365 गाओं है इस देश में मुश्किल से 1,5-3,5-3,5 गाओं है जहां बिजली है मुश्किल से 1,5-2,5 गाओं है जहां चलने को सड़क है बाकी सड़की नहीं है कुछ नहीं है तो बार-बार मन में प्रशना आता है कि क्या हुआ इस देश को हमने इतनी योजनाई बनाई गरीबी मिटाओ गरीबी हटाओ इस देश की हर सरकार के लिए प्राथमिक सूत्र है आपको मालूम है 62 साल आजादी के बाद जितनी भी सरकारें आई सबका प्रमुकुत देश है गरीबी हटाओ लेकिन गरीबी बढ़ती जा रहे है हर सरकार कहती है गरीबी हटाओ किसी भी प्रधानमंत्री को आफ पूछेंगे आपकी योजनाखी प्राथमिकता क्या है तो गहेंगे गरीबी धाओ कब से सुन रहे हैं हम ये गरीबी हटाओ आप में से तो कई लोग बुजुर्ग हैं आपने तो पंडित नहरू को देखा होगा पंडित नहरू के जमाने से लोग सुन रहे हैं गरीबी हटाओ गरीबी हटाओ अब तक हटती नहीं बिरोजगारी मिटाओ, बिरोजगारी मिटती नहीं, भुकमरी हटाओ, भुकमरी मिटती नहीं, बच्चों को पढ़ाओ, बच्चे पढ़ नहीं पाते, क्या हो क्या रहा है, ये गंबीर प्रशन है, और उस प्रशन का उत्तर ढूंडने की कोशिश जब हम लोग ने की तो पत चला कि आजादी के 62 साल इस देश में कुछ खास नहीं हुआ कुछ नहीं हुआ मैं आपको पुरानी घटना सुनाता हूं यहां कुछ बुजरुगों को देख रहा हूं इसलिए दिल में आया यह बात कहूं एक इस देश में बड़े नेता हुआ करते थे उनका नाम था आचार प्रधानमंत्री पंडित नहरू जी ने लिखा है अपनी पुस्तकों में कि जिस दिन लोहिया जी का भाशन होता था नहरू जी सब काम छोड़कर उसे सुनने के लिए जाते थे खुद प्रधान मंत्री लोईया जी का भाशन सुनने के लिए जाते एक बन्शुर्ण जी का लोईया जी का संसत में टक्कर हो गई नहरू जी पंच वार्शिक योजनाओं की विशेशताओं पर भाशन दे रहे थे और संसत को बता रहे थे कि मेरी पंच वार्शिक योजना माने फाइव एर प्लैन से इतनी गरीबी दूर होगी, इतनी बेकारी दूर होगी, इतनी बुक्मरी दूर होगी तो लोया जी ने एक सवाल पूछ लिया था संसद की दस्तावेजों में दर्ज है, रिकॉर्ड्स में दर्ज है सवाल ये पूछ लिया था प्रधान मंतरी महोद ऐसे कि इस देश के सबसे गरीब आद्मी की आमंदनी बता दो कितनी है प्रधान मंत्री से पूछा था सबसे गरीब आदमी की एक दिन की आमंदनी बता दो तो प्रधान मंत्री परिशान हो गए थे उन्होंने का ततकाल तो नहीं बता सकता तो दो महिने में बता दो तीन महिने में बता दो तो दो ढ़ाई महिने के बाद संसद में प्रधान मंत्री का जवाब आया कि देश के सबसे गरीब आदमी की एक दिन की आमंदनी धाई आना है आना तो आप समस्ते है 16 आने का एक रुपया और धाई आना है और ये बात चल रही है 60's की 60 के दशक्त में ये चर्चा चल रही थी हमारी संसद्व तो उस समय धाई आना आमंदनी थी एक गरीब आदमी की जो सबसे अंतिम माना जाता था एक दिन की मैंने हिसाब जोड़ा अर्जुन सेन गुपता कमीशन की रिपोर्ट आने के बाद की 2009 में सबसे गरीब आदमी की एक दिन की आमंदनी 20 रुपया है और 1965 के आसपा सबसे गरीब आदमी की एक दिन की आमंदनी धाई आना है तो धाई आना 1965 का 2009 के 20 रुपय के ही बराबर है आप बूलेंगे वो कैसे? वो ऐसे कि हमारे रुपय का पिछले 40-45 सालों में बहुत अगमूल्यन हुआ है डिवैलिवेशन हुआ है तो 1965-66 के दौर का ढ़ाई आना 2009 का 20 रुपया बैठता है इसका मतलब ये है कि हमारा देश 1965 में जाकर ठहर गया है एक कदम आगे नहीं बढ़ पाया ये है वास्तविक स्थिति अब थोड़ा पीछे चलें सरकार के पास जब ये प्रशन जाता है तो वो ये इस उत्तर दूसरे तरह से देते हैं वो कहते हैं जी तब से लेकर तो हमने इतनी पंचवार्शिक योजना लगाई है चलाई है एक पंचवार्शिक योजना बनती है तो उसका खर्चा 10 लाख करोड का होता है एक पंचवार्शिक योजना एक five year plan और ग्यारे five year plan बन चुके है दस लाग करोड का एक होता है तो सीधा सीधा हिसाब निकलता 110 लाग करोड रुपए तो सरकार ने खर्च करी दिये अब 110 लाग करोड रुपए जिस देश की पंचवार्शिक योजना में खर्च हो चुके हैं वहाँ 84 करोड लोग गरीब कैसे हैं ये समझ में नहीं आता है एक दिन मैंने सोचा कि ये 110 लाग करोड रुपए को एक एक आदमी को ऐसे ही मांट देते तो हर आदमी इस देश में लखपती हो जाता है क्योंकि 115 करोड की तो जन संख्या है और 110 लाग करोड रुपए खर्च हो चुका है करोड से करोड को काट दो 110 लाग बचता है और 110 लाग में 110 का भाग दे दो हर आदमी पर एक लाग रुपए तो निकली आता है ना तो हर आदमी लखपती हो जाता अगर ये योजनाए ना होती सीधे रुपया उनको दे दिया जाता माने गरीबी इसे तो बाहर आई जाता हर आदमी लेकिन योजनाए सरकार ने बनाई तो गरीब तो वहीं के वहीं रहे और जादा बढ़ गए योजना चलाने वालों की गरीबी जरूर दूर हो गए जिनोंने योजनाए बनाई और जिनोंने योजनाए चलाई सब करोड़ पती दस करोड़ पती अरब पती खरब पती हो गए सब के सब और जिनके लिए योजनाए बनाई वो सब वहीं के वहीं रोड़ पती है अभी भी मतलब सीधा सा ये है कि जो व्यवस्था के हिस्से हैं अंग हैं व्यवस्था बनाई गई योजनाओं को चलाने के लिए वो व्यवस्था तो करोडपती, अरबपती, खरबपती हो गई लेकिन जिन के लिए वो चलाई गई थी वो वही के वही खड़े हैं इसका मतलब इस व्यवस्था में खोट है इस व्यवस्था में दोश है और ये बात मैं नहीं कहता इस देश के पूरु प्रधानमंत्री राजीव गांदी ने कही सारे देश की आखें खुल गई उन्होंने 1984 में संसद में कहा कि जब मैं गरीब आदमी के विकास के लिए एक र ब्रष्टा चार और लूट खोरी में चला जाता है ये 1984 में उन्होंने कहा था जब ब्रष्टा चार बहुत कम था अब 2009 आ चुका है ब्रष्टा चार और बढ़ गया है हो सकता है अब एक रुपया दिल्ली से आता हो तो नीचे पाँच पैसा भी नहीं पहुँचता हो मतलब सीधासा है कि हमने जो व्यवस्था बनाई है गरीबी भुकमरी बेकारी मिटाने के लिए देश के दुखदर्द मिटाने के लिए वो व्यवस्था ही इन सब का कारण है गरीबी का भुकमरी का बेकारी का हमारे दुख दर्दों का वानिए व्यवस्था में दोश है व्यवस्था में खोट है और वो दोश क्या है राजीव गांदी ने कहा कि इस पूरी व्यवस्था में भयंकर लीकेज है उन्होंने एक शब्द इस्तेमाल किया लीकेज कहानी कुछ ऐसी है कि एक घड़ा है आपके पास उसमें आप पानी भरना चाहते हैं और जगे जगे से छेद हैं उसमें तो दस साल, बीस साल, पचास साल, सो साल घड़े को भरते ही रही है कभी नहीं बढ़ेगा क्योंकि छेद हैं उसमें ऐसी हमारी व्यवस्था है कितना भी हम विकास के लिए पैसे को खर्च करते जाएं करते जाएं करते जाएं विकास होगा नहीं क्योंकि व्यवस्था में जगे जगे लीकेज है इसका मतलब इस व्यवस्था को बदलना चाहिए सब्ता बदलने से कोई लाव नहीं होगा हम कहां फसे हैं हम यहां फसे हैं एक पार्टी की सरकाराई दूसरे को बिठा के देखो दूसरे की आई तीसरे को बिठा के देखो तीसरे की आई चौते को बिठा के देखो काम तो सब एकी तरह से करते हैं तरीके सब के एकी जैसे हैं नाम का फरक है नीतियां सब की एकी जैसी है मुझे नहीं लगता कि कोई हिंदुस्तानी ये बात दम ठोक के कह सकता हूँ कि इस सरकार में ब्रश्टा चार कम था उसमें जादा था मुझे तो जितने लोग मिलते हैं वो कहते हैं पुरानी सरकार अच्छी थी उसमें कुछ कम था अब तो और जादा है और इसके आगे कोई आईगी तो कहेंगे आब और जादा है सीधा सा मतलब है कि जो व्यवस्था चलाने वाली सरकारे है दोश और खोट वहाँ पर है जब तक उस दोश और खोट को आप मिटाते नहीं तब तक इस देश में गरीबी, बेकारी, भुकमरी धूर होती नहीं सत्ता बदलने से कुछ नहीं होता एक को हटाओ, दूसरे को बिठाओ, दूसरे को हटाओ, तीस तो मेरा कुछ ऐसा मानना है कि अगर कोई गाड़ी खराब है तो कितने दिन ड्राइवर बदल के चलाओ गया आप उसे गाड़ी ही खराब है आपने का भई इसको ड्राइवर बना लो उसने चला के देखा उसने का एक पांस साल चला के छोड़ दिया वो कहता खठा रहा बेकार है अब दूसरे को बना लो तीसरे को बना लो ड्राइवर बदलने से कुछ नहीं होगा गाड़ी को ही बदलना पड़ेगा ये जो व्यवस्था है न ये गाड़ी के जैसी है 62 साल से हम चला रहे हैं खठारा गाड़ी और ये दुर्भा किसे खटारा गाड़ी 62 साल से नहीं 200 साल से चल रही है जब अंग्रेज थे तब वो भी यही गाड़ी चलाते अंग्रेजों के जमाने से यह गाड़ी चल रही है आज तक चल पाई है क्योंकि वो है ही खटारा और अंग्रेजों नहीं ये गाड़ी बनाई थी अपने हिसाब से अपने चलाने के लिए हमने उसी को चलाने की कोशिश की हम उसे चला नहीं पाए क्यों? क्योंकि हमको अंग्रेजों जैसा भी शहूर नहीं है हमारी समस्या एक है कि हम जिस व्यवस्था में जी रहे हैं वो ही पूरी खराब है, कंडम है, दुर्भागे पूर्ण है, दोश पूर्ण है, ब्रश्ट है, करप्ठ है जो शब्द आप इस्तेमाल करना चाहें उसको जब तक आप ठीक नहीं करते तब तक सत्ताओं के बदलने से, सिंगहासन बदलने से कुछ नहीं होता हमको ये बात समझ में आईए, बहुत अध्यन, बहुत अभ्यास करके तो इसलिए भारत स्वाविमान का जो गठन हमने किया उसका पूरा का पूरा एक ही उद्देश है कि इस देश की व्यवस्था में आमूल चूल परिवर्तन करना जड़ से पूरी व्यवस्था को बदलना ये हमारा प्रमुखोद देश है क्या बदल करना, कैसे बदल करना और कितना बदल करना अब सबसे बड़ा बदल जो हम करना चाहते हैं वो इस लीकेज का बदल करना चाहते है हम हमारी सरकार को टैक्स के रूप में हर साल लाखों करोड रुपए देते हैं अगर ठीक ठीक बात करूँ तो 6,14,000 करोड रुपए हम सरकार को टैक्स के रूप में देते हैं दिल्ली सरकार को राज्य सरकारों की बात करें 20,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 मरी दूर नहीं होती तो इसका माने दोश कहीं वहाँ पर है बड़ा हम तो देई रहे हैं अपनी इमानदारी से इस हिंदुस्तान में आज तक के इतिहास में एक समय भी ऐसा नहीं गया जब सरकार ने लोगों का टैक्स माफ किया हो कोई एक साल ऐसा नहीं गया बड़ी बड़ी विपत्तियां आई है इस देश पर सरकार ने टैक्स कभी माफ नहीं किया है माने हम बराबर इमानदारी से टेक्स दे रहे हैं पहले अंग्रेजों को देते थे अब काले अंग्रेजों को दे रहे हैं दे रहे हैं बराबर पूरी इमानदारी से इंकम टेक्स दे रहे हैं Central Excise दे रहे हैं value-added tax दे रहे हैं local taxes दे रहे हैं road tax दे रहे हैं road पर और toll tax दे रहे हैं पहले हम road tax देदे पिर उपर से toll tax देते हैं हर 20-25 km चलने का toll tax अलग से देते हैं मन में कभी सवाल नहीं उठता आपको कि जब हमने रोड टेक्स दे दिया तो ये टोल टेक्स क्यों देना या तो हम रोड टेक्स नहीं भरें तब समझ में आता है रोड टेक्स भी दे रहे हैं फिर टोल टेक्स क्यों हमारे ही रोड टेक्स के पैसे से रोड बन रही है फिर उस के खर्चे से ज्यादा टोल टेक्स का खर्चा है दिल्ली से कलकत्ता सडक रास्ते से आप चले जाएं तो हम हिंदुस्तान की सरकार को इंकम टेक्स के रूप में, कॉर्परेट टेक्स के रूप में, excise duty के रूप में, value added tax के रूप में, sales tax के रूप में, central sales tax के रूप में, road tax के रूप में, toll tax के रूप में, property tax के रूप में, house tax के रूप में, 64 तरह के tax के रूप में, हर साल हम 20 लाग करोड दे देते हैं, 6,14,000 करोड केंदर सरकारों को और बचा हुआ सब राज्य सरकारों को 35 तीस राज्यों में फिर हमारी गरीबी बुक्मरी बेकारी क्यों होनी चाहिए इतना टेक्स हम दे देते हैं बीस लाग करोड़ पता है कितना धन होता है आप गिन नहीं सकते साल बर तक अगर हजार के नोट आपको दे दिये जाएं सम मिलाके बीस लाग करोड़ की रकम इतनी बड़ी है कि कैलकुलेटर पे लिख नहीं सकते आप फेल हो जाता कैलकुलेटर क्योंकि कैलकुलेटर में 12 अंक आते हैं और इसको लिखने में 16 अंक लगते हैं 20 लिखना उसके आगे 00014 बार जीरो लगाना पड़ता है इतनी बड़ी रकम है अगर इस रकम का सोना खरीद लें हम तो यह इतनी बड़ी रकम है कि मद्ध प्रदेश के एक-एक राज्य की सड़क को सोने से बना सकते हैं इतनी बड़ी रकम है अब इतनी रकम हमने दे दी केंद्र सरकार को राज्य सरकार को इस्थानिय सरकारों को फिर भी वो गरीबी भुक्मरी बेकारी दूर नहीं कर पाते तो कहां जा रही है यह रकम हो क्या रहा है इसका तब ध्यान में आता है कि और राजीव गांदी ने क रहा था हो सकता है 2009 में इस रकम का 90 प्रतिशत घूस-खोरी लूट-खोरी और ब्रश्टा-चार में चला जाता हो दस प्रतिशत ही काम में आता हो तो हमारे समझ में बात आ गई वो ये आ गई कि इस पूरी की पूरी रकम का इस देश के नेता और अधिकारियों में बंदरबांट होता है घूस-खोरी, रिश्वत-खोरी के नाम और ये बंदर्माट करने वाले नेता और अधिकारी करोड़पती, दस करोड़पती, अरबपती, दस अरबपती, खरबपती, दस खरबपती होते ही जा रहे हैं कुछ नेताओं के बारे में मैं केस स्टडी कर रहा हूँ और पता ये चल रहा है कि आज से 15-20 साल पहले उनके घर में टूटी साइकल नहीं थी और आज उनमें से एक-एक के पास 20-25 खरोड़ की संपत्ति है, एक-एक के पास कुछ नेताओं पर जब मैंने केस स्टडी की तो पता चला कि 12-13 साल पहले वो बंबई के दादर रेलवे स्टेशन पर पालक बेचते थे, मैथी बेचते थे, बथुआ बेचते थे मराठी में इसको भाजी पाला कहते हैं, पत्ते वाली सबजी है और आज उन तीनों नेताओं की बंबई में पांच से साथ हजार करोड की प्रॉपरेटी है एक नेता पर मैंने केस स्टडी किया तो पता चला, 15-17 साल पहले उसकी जेब में इतना भी पैसा नहीं होता था कि वो चाई खरीद के पी सके आज उस नेता के पास बंबई से पूना तक की सारी जमीन उसने खरीद के रखी होई, बंबई से पूना के बीच की सारी जमीन, हजारों हेक्टियर की जमीन, एक नेता के कबजे में ऐसे ऐसे इस देश में हजारों हैं, एक दो नहीं और जब नेता लूटेंगे तो अधिकारी पीछे कैसे हटेंगे? अधिकारियों ने भी लूटा है इस देश को मेरा जन्मिस्थान उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश की सरकार में एक अधिकारी हुआ, उसका नाम है अखंड प्रतापसिक, चीफ सेक्रेटरी था उत्तर प्रदेश की सरकार का, इससे उचा कोई पद नहीं होता आईएस अधिकारीों के लिए चीफ सेक्रेटरी के ऊपर कोई पोस्ट नहीं है वहाँ आते आते सब रिटायर हो जाते हैं वो चीफ सेक्रेटरी के पद से रिटायर हुआ उसके घर में CBI ने छापा मारा तो 400 करोड रुपई कैश मिले थे 400 करोड एक अधिकारी के घर में और CBI वालों का कहना है कि ये तो उसके कुछ घरों में छापा पड़ा है अभी कई घर तो पता ही नहीं है फिर उत्तर प्रदेश के जो IAS अधिकारी है ना उनकी एक एसोसियेशन है उस एसोसियेशन ने उस अधिकारी को महा भरष्ट आई एस अधिकारी का नाम दे के उसको गोशित किया लेकिन तब किया जब CBI का छापा पड़ा उसके पहले नहीं अपनिये नाम को बचाने के लिए तब तक वो उसी के साथ चाए पीते थे उसी जबशक मारते थे होगिं अपनी जिन्दगी में 40 साल चीफ सेक्रेटरी रहेeg caalys साल हाला कि रह नहीं सकता लेकिन 40 साल चीफ सेक्रेटरी रहे और उसकी मैकसीमम तनखा उसको मिलती रहे और एक रुपया भी वो उसमें से खर्चना करे तो उसको कुल 90 लाक रुपय होना चाहिए 400 करोड कहां से आया ऐसे इस देश में हजारों अधिकारी एक दो नहीं हजारों हजारों तो नेता हैं उनके साथ अधिकारी हैं लूट में आकंठ डूबे हो रहे हैं दोनों हातों से ऐसे लूट रहे हैं कल्पना नहीं हो सकती आपको मुझे बड़ा अफसोस है ये कहते हुए कि थोड़े साल पहले हम ये सोच के परेशान होते थे डाकू माधो सिंग डाकू मोहर सिंग डाकू जालिम सिंग ये आते थे और घरों को लूट के ले जाते थे तो हम हाय तोबा करते थे ये डाकू मोहर सिंग माधो सिंग जालिम सिंग तो मरे नहीं वो तो सब जिन्दा है नाम बदल गए उनके कोई नहीं मर रहा है कि मुझे तो कई बार लगता है कि मादो सिंग मोहर सिंग जालिम सिंग की आत्मा ही हमारे नेताओं में प्रवेश करता है और सड़क चलते नहीं है पार्लेमेंट में बैठे हैं विधाइकाओं में बैठे आपको मालूम है हमारी संसद में 300 से ज्यादा सांसद हैं जिनकी कम से से कम इनकम 10 करोड से ऊपर है 300 से ज्यादा सांस इस देश की संसद में वर्तम है ऐसी स्थती इस देश में है तो बात अब समझ में आ रही है वह यह कि 62 साल की आजादी में हमने एक ही काम किया गोरे अंग्रेजों को भगाया काले अंग्रेजों को बिठाया गोरे जोने लूट लूट कर पैसा स्विस बैंकों में जमा किया बस इतना ही अंतर है बहुर कोई बड़ा अंतर नहीं हमारे नेताओं ने 62 साल खूब पैसा लूटा है विकास के धन का रश्टाचार में डुबोया पूरा पैसा और यही कारण से उनकी संपत्ति दिन दुगनी र और MLA MP तो छोड़ दो कॉर्पूरेटर हो जाता है तो देखो कितनी संपत्ति आती है यह सारी संपत्ति आती है आपके मेरे खून पसीने की कमाई के दिये गए टेक्स के पैसे को लूट कर वहां से आती है यह संपत्ति तो हमारे देश में यह जो प्रजातंत्र चल रहा है म देश में मैं लूटूंगा या तू लूटेगा तै कर ले भाई एक पार्टी होती है सप्ता में जो लूट रही होती है पांच साल से सामने वाली दूसरी तैयार बैटिये कि अब हमारा नंबर है तुमने लूट लिया पांच साल अब हमको दे दो यह गद्दी और वो आपके सामने आते हैं उल्लू बनाने के लिए भई वोट दे दो विकास करेंगे भई बासेट साल से तो किया नहीं तुम क्या करोगे फिर कहते हैं जी वोट दे दो आपकी सेवा करेंगे तो सेवा करने के लिए वोट ही क्यों लगता बिना वोट के भी सेवा होती है तो वोट देकर वो सेवा का नाम जो लगाते हैं वो उनको पद चाहिए प्रतिस्था चाहिए ताकि लूट में हिस्सा उनका बरकरार रहे मुझे कई बार अफसोस से कहना पड़ता है कि जब आप किसी मेता को एक वोट दे देते हैं तो आप खुद उसको लूट का लाइसेंस दे देते हैं कि जा पांच साल के लिए तेरी मौच जो लूट सके तू लूट अब पास साल आपके पास कोई ताकत नहीं है उसको वापस बुलाने की तो जितना मन में आता है वो लूटता है और उसे मालूम है कि दुबारा चुन के आया नहीं आया तो एक बार में सब घर भर लो तो अभी तो इनकी संपत्ती की जाच अगर आप करा दें हिंदुस्तान की नेताओं और अधिकारियों की तो आखे फट जाएंगे मैं बिना नाम लिए कह रहा हूं एक व्यक्ति इस हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स में स्विस बैंक में उसका खाता है बहत्तर हजार करोड रुपए एक व्यक्ति एक व्यक्ति एक व्यक्ति स्विस बैंक में उसका खाता है बहत्तर हजार करोड रुपए कल पना कर सकते हैं एक व्यक्ति तो 62 साल आजादी के जो कुछ इस देश में प्रजातंत्र के नाम पर हुआ है उसने लूटा है लोगों के पैसे को, धन को, समपत्ती को और लूट लूट कर विदेशी बैंकों में सुरक्षित रखा है क्योंकि हमारी बैंकों में वो रख नहीं सकते क्योंकि कभी भी इंकम टेक्स की या सी बी आई की रेट पढ़ सकती है तो ले जाकर वो खाता कोलते हैं सुट्जर लेंड में सुट्जर लेंड दुनिया का अकेला एक देश है जहां पर कितने भी लूट का पैसा जमा करो वो पूछते नहीं कि कहां से लाए कितना भी जमा करो कभी नहीं पूछते क्यों क्योंकि उस पैसे पर उनको ब्याज तो देना नहीं तो पूछने का क्या ब्याज देना होता तो पूछते वो ब्याज देते नहीं कितना भी उनके आँ जमा करो वो ब्याज नहीं देते उल्टा जमा करने वाले से सर्विस चार्ज लेते तो जो जमा करता है न वो बैंक को ब्याज भरता है बैंक नहीं देता कुछ हो और बदले में बस इतना ही है कि वो गुप्त रखते हैं आपका नाम नहीं बताएंगे बस इतना ही है तो नेता सब ले जा ले जाके लूट का पैसा वहाँ भरते हैं अब ये जो पैसा वहाँ रखा हुआ है इसके बारे में जब हमने काफी खोजबीन की आसानी से तो ये पता नहीं चलता क्योंकि सीक्रेसी के कानून है फिर भी पता चल गया कि नेताओं ने पिछले 62 साल में लूट लूट कर स्विस बैंकों में 72,80,000 करोड जमा करके रखा हुआ है और स्विट्जरलेंड के अलावा कुछ और देश हैं दुनिया के वहाँ पर करीब 35,00,000 करोड रखा हुआ है ये जो धन गया लुटने के बाद ये विदेशी बैंकों में जमा हो गया अब अफसोस की बात क्या है कि इस पूरे धन पर हमको तो कुछ फाइदा नहीं है देश को जहां जमा हैं वो इस पैसे को घुमा रहे हैं स्विस बेंकों में जो पैसा जमा कर दिया अपने नेताओं ने या अधिकारियों ने स्विस बेंक वाले वो दुनिया भर को करजे में दे रहे हैं करजे का ब्याज ले रहे हैं ब्याज मजे से खा रहे हैं और जिन्हों ने जमा किया उनसे सर्विस चार्ज ले रहे हैं कितने होशयार लो एक बार इस देश में सुर्जरलेंड के प्रेसिडेंट आये थे दिल्ली में उनकी प्रेस कॉंफरेंस होई तो उस प्रेस कॉंफरेंस में उन्हों पूछा नहीं किसी ने उन्होंने खुद कहा उन्होंने कहा कि भारत जैसे देश को गरीबी का रोना नहीं रोना चाहिए और भारत जैसे देश को दुनिया में किसी के सामने भीक नहीं मांगने चाहिए तो पत्रकारों ने पूछा क्यों तो उन्हें ने का आप के लोगों का इतना पैसा हमारे यहां रखा है अब उसी को आप वापस मंगा लो तो आपको तो कर्ज लेने की जरूरत ही नहीं है पता चला फिर हमारे जैसे लोग लग गए इस ख़बर के पीछे तो धीरे धीरे सब बात खुली और यह बात खुली तो इसमें कई तरीके से हमने वेरिफिकेशन किया verification कैसे किया जिन नेताओं ने वहां खाते जमा किये हैं जिन अधिकारी ने पैसे जमा किये हैं वो कौन है उनके नाम क्या है पता कैसे किया जाए क्योंकि सुट्जर लेंड नाम बताने को तयार नहीं वो ये कहता है भारत सरकार अगर हम से संदी करे तो हम नाम बताएंगे ऐसे नहीं बताएंगे तो हमें पता करना है तो हमने फिर दूसरा रास्ता अपनाया रास्ता क्या अपनाया हमने ये जानकरी लेने की कोशिश की कि हिंदुस्तान से स्विट्जर लेंड कौन-कौन जाता है यह पता लगो क्योंकि ME जाने के लिए airport से ही जाना पड़ता है हवाय जहाज इस्ते उसे भाल करना पड़ता पानी के जहाद से जा नहीं सकते हैं क्योंकि रास्ता ने है और airport इस देश में कितने हैं वो पक्के है दिल्ली है मुंबई है बैंगलोर है जहां से Switzerland की फ्राइट चूटती है उन एरपोर्ट से कौन-कौन जाता है उसकी सूची निकलवाई हमें फिर उसमें से छाटना शुरू किया कि कितने ऐसे लोग हैं जो यात्रा करने के लिए आनंद लेने के लिए Switzerland जाते हैं हनीमून बनाने जाते हैं कितने ऐसे लोग हैं जो Switzerland का सौंदर ये देखने के लिए जाते हैं तो जब सूची में छाटना शुरू किया तो बहुत थोड़े से हैं क्योंकि जो भी Switzerland गया है देखने के लिए उनका ये कहना है कि एक बार देखने के बाद दुबारा देखने का मन नहीं करता क्योंकि कुछ है इनले का वह के वह कहते हैं उस से शिंदर तो अपना पंच मड़ cheating और संदर तो जम्मू कश्मीर है उससे सुंदर तो उत्तरा खंड है उससे सुंदर तो हमारे देश का बहुत सारा इलाका है और वो यह कहते हैं कि दो घंटे की कार चलाओ देश खतम हो जाता है दूसरे देश में घुश जाओ इतना छोटा सा है जाना देर घूम भी नहीं सकते हर दो-तीन गंटे की ड्राइब में देश की सीमा खतम हो जाती तो पता चला कि जो यातरा करने के लिए जाते हैं वो 8-10% है वो बार-बार नहीं जाते फिर ये बार-बार जाने वाले कौन है हर महिने जाते हैं महिने में दो बार जाते हैं कोई तो हफ्ते में एक दो बार चले जाते हैं कोई दो तीन महीने में जाते हैं इनकी सूची बनाई तो पता चला वो असी हजार लोग जो बार बार स्विर्जरलेंड जाते हैं बार बार जाते हैं कभी कभी तो एक महीने में चार बार चले जाते और उस सूची में ऐसे बड़े बड़े नाम है कि जब खुलेगा तो आपकी आत्मा हिल जाएगी अंदर से आप कहेंगे औरे इनको तो हम बड़ा पवित्र मानते थे अच्छा मानते थे ये भी सुर्जर लें जाते ऐसे ऐसे नाम आपको एक बात बताता हूं कि जब हमारे हां कोई सरकार गिरती है ना और नई सरकार आती है तब सबसे जादा जाते हैं उसी दौर में क्योंकि नई सरकार बनानी है तो रकम चाहिए कि नहीं चाहिए MPs को खरीदना है MLA को खरीदना है तो रकम कहां से आएगी वहीं से निकाल के लाते है और इन में से कुछ तो ऐसे है जो गए सुर्जर लेंड अपनी रकम निकालने के लिए कुछ नेता ऐसे भी हुए है नाम नहीं लेता उनका दो नेता बड़े प्रमुख इस देश में लिए बता है नहीं निकाल लिए और उस एक नेता ने अपने नाम से किसी दूसरी बैंक में ट्रांसफर कर दिया अब दूसरा नेता जब मुख्यमंत्री के पद से उतरा तब उसको याद आई कि मेरा तो खाता भी है तो गया तो पता चला रखम तो गायब परिणाम जानते मंत्री पद पर बैठा हुआ व्यक्ति था इस देश ऐसे भी किस्से कि दो नेताओं ने जॉइंट एक ने सब निकाल लिया पता ही नहीं चला तो ये सब घोटाले बाजी घपले बाजी करने वाले हमारे नेता और उनके साथ अधिकारी इन्होंने 62 साल देश के विकास का ल 72,80,000 करोड हो गई 80,000 एकाउंट का तो पता चल चुका है हो सकता है 10-20,000 और निकलें क्योंकि ये सूची अभी खतम नहीं हुई है आप बूलेंगे जी बताओगे कब थोड़े दिन बात बताएंगे अभी तो हम तयारी कर रहे हैं तयारी क्या कर रहे हैं हमारी कोशिश ये है कि पहले ये सारा धन वापस आ जा mayoría फिर इनका नाम उजागर होगा हमारी कोशिश यह है इसलिए हम बताएंगे तो सही थोड़े दिन के बाद अब वो थोड़े दिन साल बर हो सकता है दो साल हो सकता है, डाई साल हो सकता है कुछ भी हो सकता है और दूसरा हमारी कोशिश यह है कि Supreme Court बताए इसको हम क्यों बताए संसत बताए इसको हम क्यों बताए हम संसत को मदद करेंगे कि देखो ये सुची है आप Cross Verification कर लो सरकार को देने को हम तयार हैं सरकार जिस दिन मांगेगी दे देंगे सरकार घोशना करें न ये लोग है संसत घोशना करें तब तक हम कोशिश करेंगे कि इन सब को सुधरने का मौका दें और ये इमानदारी से अपने पैसे वहां से निकाल कर भारत में वापस लाएं इसी काम के लिए भारत इसी काम के लिए भारत स्वाभिमान अभियान हमने शुरू किया है ये हमारे अभियान का सबसे प्रमुख उद्देश है जिसके लिए ये बना है आपने स्वामी रामदेव जी का व्याक्यान सुना हो तो बार बार वो कहते हैं ब्रश्टा चार की समापती आर्थिक और राजनेतिक हमारे एजंडे में सबसे उपर है हम चाहते हैं ब्रश्टा चार खतम हो और ब्रश्टा चार के लिए जो लूट हुई है 62 साल ये लूट का लाव देश को वापस मिले जिससे देश वन्चित हो गया आप बोलेंगे ये कैसे होगा क्या ये पैसा वापस आएगा क्या देश को फिर मिल पाएगा क्या इससे देश का विकास हो सकता है आएगा अगर आप चाहेंगे तो हमने चाहा है और आपको बताया है अब आप भी चाहा लेंगे तो आजाएगा कैसे आजाएगा हमारे के सुप्रीम कोट के पास भी इस पैसे को वापस लाने की ताकत है कि मैं आपको एक पुरानी बात बताता हूं आपको याद है एक प्रधानमंत्री हुए उनका नाम था पीवी नरसिम्मा रहा हुआ उनके जमाने में कि यूरिया घोटाला हुआ था मालू में 133 करोड रुपए का एडवांस पेमेंट हुआ यूरिया का एक दाना भी देश में नहीं आया ये था यूरिया घोटाला पैसे दे दिये यूरिया नहीं आया पेमेंट हो गया यूरिया नहीं आया जब जांच हुई तो पता चला कि बहुत बड़ा घोटा ला है और वो 133 करोड का जो पेमेंट हुआ वो स्विट्जर लेंड की बैंक में जाके जमा हो गया हाँ तब दिल्ली के हाई कोट में और बाद में भारत के सुप्रीम कोट में दो याचकाएं दायर हुई और उस पर हाई कोट का फैसला आया फिर सुप्रीम कोट का फैसला आया कि यूरिया के पेमेंट में जो पैसा गया वो भारत की राश्ट्रीय संपत्ती है तो या तो यूरिया आना चाहिए या पैसा वापस आना चाहिए सुप्रीम कोट के इस फैसले के आने के पंदर दिन के अंदर 133 करोड रुपया स्विट्जरलेंड से भारत में वापस आ गया हमारा ये कहना है कि अगर यूरिया घोटाले का पैसा आ सकता है तो सभी घोटालों का पैसा आ सकता है और अगर सुप्रीम कोट यूरिया घोटाले के पैसे को राश्ट्रिय संपत्ति गोशित कर सकता है तो आजादी के 62 साल में जितने घोटाले हुए हैं सभी के धन को राश्ट्रिय संपत्ति गोशित कर देना चाहिए तो इसको वापस लाने का एक उपाय है कि ये धन राष्ट्रिय संपत्ति गोशित हो जाए आप बोलेंगे इसमें मामला क्या है मामला सीधा सा ये है कि अंतरराष्ट्रिय कुछ कानून है उन में से एक ये है कि किसी भी देश का राष्ट्री अधन दूसरे देश में जमा नहीं हो सकता ये अंतर राष्ट्री नियम है सब देश इसका पालन करते है हर देश का राष्ट्री अधन उसी देश की बैंकों में जमा हो सकता भारत का राश्ट्री धन भारत की बैंकों में जमा होगा पाकिस्तान का पाकिस्तान की बैंकों में ये नहीं हो सकता कि भारत का धन राश्ट्र का स्विट्जरलेंड में जमा हो जाए तो इसका हमें लाब उठाना है हमें क्या करना है या तो हमारे सुप्रीम कोर्ट में हम मुकदमा करें भारत स्वाइमान की तरफ से उसकी तैयारी हम कर रहे हैं जन हित याज का पब्लिक इंट्रेस्ट पिटीशन कि ये 72,80,000 करोड जो गया 12 साल में ये भारत की राष्ट्रिय संपत्ती है और कोर्ट में हम आसानी से इसे सिद्ध कर देंगे इसमें देर नहीं लगेगे क्यों? हम तो नेताओं की जनम कुंडली कोर्ट के सामने रखेंगे कि देखो 15 साल पहले इनके पास क्या था? अब क्या है? 10 साल पहले क्या था अब क्या है 20 साल पहले क्या था अब क्या है पूछलो इनको बुला बुला के और जो सही जवाब ना दे तो सब का नार्को टेस्ट कर वाल उसमें तुम बताएंगे आपको मैं एक सची बात बताता हूँ आपने एक नाम सुना अब्दुलकरीम तेलगी वो एक आदमी ने 36,000 करोड का घोटा ला किया 36,000 करोड का इस्टांप घोटा उसका नार्को टेस्ट हुआ उसने 19 नेताओं के नाम बताए 19 और उसमें से तीन तो ऐसे हैं जो इस समय केंदर सरकार में मंत्री इस समय तीन नाम तो ऐसे और 11 नाम ऐसे हैं जो महराश्ट की राज्य सरकार में मंत्री तीन केंदर सरकार में मंत्री और बाकी दूसरे नेताओं तो अब्दुलकरीम तेलगी ने सब के नाम बता दिये अब सरकार की हालत खराब ये हो रही है कि अब्दुलकरीम तेलगी मर जाए हाँ सरकार ही प्राड़तना कर रही है कि ये मर जाए और मामला रफा दफा हो जाए जिनके नाम है वो वहीं दबे रह जाए वो उजागर ना होने पाए ये है इस्ति तो मतलब कहने का ये है कि कोई अब्दुलकरीम तेलगी 36,000 करोड का घोटाला तब कर पाता है जब उसको 19 नेताओं का समर्थन और सहयोग मिलता है मतलब सीधी सी बात है कि इस देश में चोरी और डखेती करने वालों को राजनेतिक संरक्षन मिलने के बाद ही वो करते हैं ऐसे ही नहीं होता है तो हम तो अब्दुलकरीम तेलगी जैसे लोगों का नार्को टेस्ट करवा लेंगे तो सब के नाम निकलाएंगे या इनका ही करवा देंगे तो सब के नाम निकलाएंगे नाम निकालना कोई महत्तु की बात नहीं है मेहत्तु की बात यह है कि इन्होंने जो लूटा हुआ धन है वो वापस आना चाहिए वो देश का धन है राश्टर का धन है देश के हित में काम उसको होना चाहिए तो इसके लिए एक रास्ता तो हमने अपना हर साल अठारे बीस अदार करोड का नुकसान करते हैं फिर हम माइका बेचते हैं उसमें भी यही नुकसान होता है हम बहुत बड़े पैमाने पर हिंदुस्तान से चूना पत्थर बेचते हैं चूना पत्थर आप समझते हैं कैल्शियम जिससे चूना बनाते हैं दुनिया के देश हम से खरीदते हैं क्योंकि उससे सीमेंट बनता है उसमें भी यही नुकसान होता है गेहूं बेचते हैं तो यही नुकसान होता है बास्मती चावल बेचते हैं तो यही नुकसान हमको होता है आपको सुनकर ताज्यूब होगा कि बास्मती चावल आप बजार में खरीदें तो आपको 50 रुपई किलो से कम नहीं मिलेगा यही बास्मती चावल रुपई का अवमुल्यन होने के कारण 2 रुपई किलो में चला जाता है अमेरिका यही बास्मती चावल चीनी हम बेन बनाते हैं इस देश में दो तरह की चीनी बनती है हर साल हम जो निर्यात करते हैं ना उसमें लाखों करोडों रुपय का घाटा होता है हमारा एक साल का निर्यात करीब पांच लाख करोडों रुपय का है इस समय अगर रुपया और डॉलर बराबर हो तो यही निर्यात धाई सो लाख करोड का होता है एक साल इतना नुकसान हम उठा रहे हैं तो ये नुकसान अब हम जादा दिन नहीं उठाना चाहते हैं हम चाहते हैं कि रुपिया और डॉलर बराबर हो जाए रुपिया और डॉलर कब बराबर होगा जब हमने लिया हुआ विदेशी कर्ज चुका दिया जिस दिन हम विदेशी कर्ज चुकाएंगे रुपिया डॉलर बराबर हो जाएगा रुपिया डॉलर बराबर होते ही निर्यात की आमंदनी पचास गुनी बढ़ जाएगी और आयात का खर्चा 50 गुना घट जाएगा और दोनों मिला दें तो ये देश तो 2-3 साल में ही सोने की चुडिया हो जाएगा चीन तो हमसे टक्कर नहीं ले पाएगा इतना आगे हम निकल जाएगे आज दुनिया में ये कहा जाता है चीन सबसे तेजी से विकास करने वाला देश है अमेरिका भी चीन से अब पीछे रह गया हम चीन के आगे निकल जाएगे क्योंकि हमारे पास ट्रेड सर्प्लस होगा डेफिसिट नहीं होगा और कुछ बात बताता हूँ अगर रुपिया डॉलर बराबर हुआ तो आपकी जिंदगी में क्या परिवर्तन आएगा जो चीजें आप बजार से खरीद रहे हैं सब सस्ती हो जाएगे जो डीजल आप इस समय खरीदते हैं 35 रुपई लीटर ये हो जाएगा 10 से 12 रुपई लीटर जो पेट्रोल आप खरीदते हैं 50 रुपई लीटर ये हो जाएगा 17-18 रुपई लीटर जो रसोई कैस का सिलिंडर आप लेते हैं साड़े तीन सो रुपई का ये हो जाएगा पहतालीस रुपई का जिस लड़के या लड़की को इंजिनिरिंग पढ़ाने में आपका धाई तीन लाग खर्च होता है वो पच्छी सदार में इंजिनिरिंग पढ़ लेगा जिसको मेडिकल के एग्जामिनेशन से लेके डॉक्टर बनाने तक पांस साथ लाग खर्च होता वो मुश्किल से पचास उदार के खर्चे में हो जाएगा आप अगर दिल्ली से नुई यॉर्क जाए और नुई यॉर्क से वापस दिल्ली आये मुश्किल से साथ आठ हजार रुपए में आपका किराया हो जाएगा जो इस समय 90 हजार तक खर्च होता है सारी कीमतें गिरेंगी क्योंकि रुपए की कीमत बढ़ेगी डॉलर की कीमत गिरेगी और भारत की जो संपत्ती है अंतर राष्ट्री बजार में 50 गुनी जादा हो जाएगी इसी कीमत पर आमंदनी 50 गुनी बढ़ जाएगी हमें सब चीजों में बढ़ुतरी होगी अगर रुपिया और डॉलर बराबर हो और ये तब बराबर होगा जब हम कर्ज वापस करें कर्ज वापस तब करेंगे जब 18 लाग करोड हमारी जेव में हो ये आएगा कहां से ये सुस बैंक का पैसा वापस लाने के बाद ही आएगा तो एक तो उस पैसे से कर्ज चुकाना है दूसरा गाउं का विकास करना है गाउं का विकास करने में 50 लाग करोड चाहिए कर्ज देने में कर्म से कम हमको 18 लाग करोड चाहिए तो करीब करीब आप समझ लो 68 लाग करोड, 70 लाग करोड खर्च हो जाएगा फिर भी हमारे पास करीब करीब 60 लाग करोड बचेगा और उस 60 लाग करोड को अगर हम fix deposit में रख दें भारत माता के नाम से fix deposit कर दें और 10% का ब्याज उस पर मिलता रहे तो साल का ब्याज करीब सवा 6-6.6 लाग करोड का होगा मने पूरा बजट हम बना सकेंगे बिना एक पैसा किसी पर tax लगाए हुए पूरी अर्थ व्यवस्था को tax free कर सकते हैं टेक्स सब हटा सकते हैं income tax हटा सकते हैं corporate tax हटा सकते हैं central exercise हटा सकते हैं सारे tax खतम कर सकते हैं और tax खतम होते ही हर चीज 70% सस्ती हो जाएगा जो पैन आपको अभी 10 रुपय का मिलता ये 3 रुपय का हो जाएगा जो घड़ी आपकी 300 रुपय की है ये 100 रुपय की हो जाएगा हर चीज 60 से 70% सस्ती होगी tax हटते ही तो देश चलाने का खर्चा कहां से आएगा tax नहीं लगाएंगे तो हमने पता दिया Swiss bank के बचे हुए पैसे को fixed deposit में रख दो साल के भी आज से देश चल जाएगा और दूसरा एक रास्ता है अपने पास कि सब tax खतम कर दो एक tax लगाओ सिर्फ transaction tax और वो भी total transaction का 2% सिर्फ हमारे देश में bank में लेंदेन होता है साल में महिने में और हर दिन चेक और draft के द्वारा जो लेंदेन है वो एक लाख पच्चीस अदार करोड हर एक दिन का है साल का लेंदेन 400 लाख करोड का है और cash का लेंदेन इसमें जोड़द है तो चेक और draft से जादा है आपको मालूम है हम cash में transaction जादा करते हैं चेक और draft की तुलना सारे काम हम cash में करते हैं सबजी cash में खरीदते हैं अपने घर की नौकरानी को cash में पैसा देते हैं कोई चेक से नहीं देता है, कोई ड्राफ्ट से देता है, नोकरों को, नोकरानियों को सब कैश में देते हैं, सब चैक से ज्यादा हमारा कैश वेवार है। तो cash के विवहार को या तो check में ले आओ या सारे विवहार को open कर दो, white कर दो और ये white कब हो जाएगा आप income tax हटा दो, ये सारा विवहार अपने आप open हो जाएगा सब white हो जाएगा ये छुपाना तब पढ़ता है जब income tax का डर रहता है आप income tax हटा दो, डर खतम हो जाएगा income tax इसलिए भी हटाना जरूरी है कि अंग्रेजों के जमाने का लगाया हुआ tax है वो हमारा नहीं है 1860 में अंग्रेजों न ये tax लाया था और अंग्रेजों की योजना ये थी कि भारतवासियों से लूट लूट कर पैसा लंडन लेके जाना इसलिए ये tax उन्होंने लगाया था अंग्रेजोंना tax पता है कैसे लगाये थे वो ये कहते थे कि भारत का आदमी कोई भी चीज़ का उत्पादन करे तो उसके उत्पादन पर ही tax लगा दो exercise duty फिर उस उत्पादन को वो बेचने के लिए बजार में जाए तो बेचने पर tax लगा दो sales tax फिर बेच कर मुनाफ़ा कमाए तो उसके मुनाफ़े पर tax लगा दो income tax फिर उस सामान को एक गाउं से दूसरे गाउं में लेके जाए तो दोनों गाओं में टेक्स लगा दो एक में एंट्री टेक्स एक में एग्जिट टेक्स फिर अंग्रेजों की सड़क पर से लेके जाए तो वहाँ टेक्स लगा दो तोल टेक्स फिर ओक्ट्रोई लगा दो ऐसे करके बीसियों tax उन्होंने plan किये आजादी के 62 साल के बाद ये tax क्यों चलने चाहिए क्योंकि अंग्रेजों ने तो लूटने के लिए लगाए थे तो हम खतम करना चाहते हैं साने tax खतम कर दो हिंदुस्तान का हर आदमी इमानदार हो जाएगा क्योंकि बेइमानी इस देश के लोगों को आपने 100 रुपिया कमाया उसमें से 35 रुपए income tax में दे दिया तो 65 रुपए आपका white है नहीं दिया तो 100 रुपए black है रुपिया तो रुपिया है वो black and white नहीं होता ये तो कानून गलत है जो कुछ पैसे को white कहता है कुछ को black कहता है और इस कानून का दुष्चकर पता है कितना खतरनाक हो गया है कि इस देश की अर्थ व्यवस्था में जो कुल उत्पादन होता है जिसको GDP कहते हैं जो 48 लाग करोड का है उसका 70 प्रतिशत हिस्सा black economy में चलता है 36 लाग करोड रुपए black में चलता है इस देश में घूमता है और लोग black में transaction करके हो रहे हैं income tax के डर के कारण लोगों ने पैसा छुपा के क्यों रखा हुआ है income tax के डर के कारण हटा दो income tax लोगों ने जितना पैसा छुपा के रखा हुआ सब बाजार में आ जाएगा और सारा transaction white में हो जाएगा हर आदमी इमांदार है और इमांदार इसे जीना चाहता है tax department उसको इमांदार नहीं रहने देता हम चाहते हैं ये income tax खतम हो जाए central exercise सब खतम हो transaction जो हो रहा है इस पर 2% tax लगा दो तो साल का एक कठा होता है रुपया 18,20,000 करोड जो इस समय के coalition से 3 गुना जादा है सारे tax हम खतम करते हैं और 18,20,000 करोड हम में मिले तो हम तो budget 18,20,000 करोड का बनाएंगे अभी तो 10,00,000 करोड का बना बिना किसी से भीक मांगे हुए बिना किसी से दान मांगे हुए अपने पेरों पर इस देश को खड़ा करेंगे स्वावलंबी बनाएंगे और जो स्वावलंबी होता है वही स्वाभिमानी हो सकता है हमें एक स्वाभिमानी भारत का निर्मान करना है इसलिए भारत स्वाभिमान अभियान हमने शुरू किया है और इस स्वाभिमानी भारत के निर्मान का ये रास्ता है अब आप बोलेंगे जी हम क्या करें आप इसमें हमारी मदद करो तब ही ये होगा आपकी मदद के बिना नहीं होगा हम अगर अकेले कर लेते इस काम को तो मैं हरिद्वार से 2000 किलोमीटर चल के आपके बीच में नहीं आता अकेला अगर कर लेता मैं इस काम को या स्वामी रामदेव जी कर लेते अकेले तो मैं नहीं आता क्या जरूरत है हम अकेले नहीं कर सकते क्यों क्योंकि प्रजात अंत्र में कोई भी काम करवाना हो तो बहुमत चाहिए हमको इस काम के लिए बहुमत चाहिए तो आप हमारा बहुमत बने, कैसे हमारी ताकत बने, ताकत आओ आप हमारी कैसे बनेंगे, हमारे इस अभियान में आप जुड़ जाएं जुड़ने का रास्था क्या है बहुत सरल है इस अभियान में सदस्य बनने के लिए एक फॉर्म है वो भर दें यहां की जो इस्थानिय समीती है ना होशंगाबाद की पतंजली योग समीती ये आपको फॉर्म दे देगी भारस वाहिमान समीती से फॉर्म ले लीजे ये अजय और असाधारन बनना है तो 1100 रोपे देना तो मेंबर्शिप आप कर दीजे तो हमें थोड़े फंड्स मिल जाएंगे काम करने के लिए और आप हमसे जोड़ जाएंगे हमारी शक्ती जैसे जैसे बड़ी होती जाएगी ये सब काम हम आसानी से करा लेगे क्यों संग्हे शक् संगठन की शक्ती ही बड़ी होती है सत्योग जब होता हो तब राजा की शक्ती बड़ी होती थी अब कल्योग में संगठन की शक्ती बड़ी है तो हमें संगठन की शक्ती खड़ी करने हैं हमें 5 करोड़, 7 करोड़, 10 करोड़ लोग ऐसे जमा करने हैं हिंदुस्तान की सभी राजनेतिक पार्टियों के पास कुल मिलाकर 4 करोड सदस्य हैं सब के पास BJP, कॉंग्रेस जनतादल, CPM, CPI समाजवादी पार्टी बहुजन समाज पार्टी 48 और 48 पार्टियों के पास 4 करोड मेंबर हैं हमारी कोशिश है कि 5 करोड हमारे पास हो जाएं तब इनकी नाक में हम नकेल डाल देंगे ये सब वही करेंगे जो हम कहेंगे कुछ और कर ही नहीं सकते हम डिक्टेशन देंगे और ये नियम बनाएंगे, नीतियां बनाएंगे ऐसी इस्थिति हम इस देश में लाना चाहते, सरकार किसी की भी हो वो बनाएंगे हम कहेंगे ऐसी नीती चलाओ तो वो चलाएंगे नहीं चलाएंगे कान पकड़ के उतारेंगे दूसरे कौ बिठाएंगे हम नहीं बैठेंगे वहां जाए भारत स्वाविमान का इस्ष्ट कहना है के हमें सत्ता और सिंगासन नहीं चाहिए लेकिन हमारा दूसरा भी इस पश्ट कहना है कि सत्ता और सिंगासन पर बैठे हुए लोग अगर इसी मद में चूर रहें लूटते रहें घोटाले करते रहें ब्रश्टा चार करते रहें तो एक मिनट उनको चैन की नीद सोने नहीं देंगे हम वो अब खवरदार हो जाएं और सावदार हो जाएं इसी के लिए ये सारा अभ्यान है तो आप हमारे संगेटन से जुड़िए थोड़ी हमारी ताकत बड़ी होगी और इस ताकत की ताकत पर या इसके दम पर ये काम हमें करना है पूरे देश में और एक छोटी सी अपील कहके मैं खतम करता हूँ मेरी बात को फिर आपके प्रशनों के उत्तर दूँगा कि आप अपने व्यक्तिकत जीवन में भी एक काम करें उससे भी देश को थोड़ा फाइदा हो जाए तो अच्छा है ये तो हम सार्विनिक जीवन में जो करेंगे वो बात मैंने कही है आपके व्यक्तिकत जीवन में थोड़ा बदलाव करें थोड़ा चेंज करें इस देश के फाइदे के लिए क्या बदलाव करें आप पूछेंगे तो सीधी सी बात है कर्ज बहुत है देश पे अब जब ज़्यादा कर्ज हो जाता है किसी देश पे तो क्या करना चाहिए इसको ऐसे सोचने की कोशिश करिए हमारे घर पर बहुत कर्ज हो गया अब हम क्या करें तो हम दो ही काम करेंगे या तो घर के खर्चे घटाएंगे या घर की आमंदनी बढ़ाएंगे तो ही काम करेंगे घर के ऊपर अगर कर्ज बढ़ता है तो घर के खर्चे घटाते हैं और आमंदनी बढ़ाते हैं तो देश हमारा बड़ा घर है इसके ऊपर बहुत कर्ज हो गया है तो देश के खर्चे और देश की आमंदनी बढ़ाई है ये मेरी आपसे व्यक्तिकत अपील है तो आप बूलेंगे इसके लिए क्या करें इसके लिए अपनी जिंदगी में थोड़ा बदलाओ करें थोड़ा थोड़ा जादाने देश का खर्चा घटाना मने एक एक देश का नागरेक उसका खर्च घटाना तो कहां से खर्चा घटेगा तो आप अपनी जिंदगी को सबेरे से शाम तक देखिए आप क्या-क्या फाल्तू खर्चा ऐसा कर रहे हैं जिसको बचाया जा सकता है फाल्तू खर्चा क्या-क्या कर रहे हैं तो मैं आपको बता सकता हूं क्या-क्या फाल्तू खर्च जिसके बिना आपका जीवन बहुत अच्छे से चल सकता ना खर्च करें वो पैसा तो भी जीवन चल सकता सबसे बड़ा फाल्तू खर्चा यह जो देश कर रहा है चाए पीने में सबेर से लेकर शाम तक जितनी चाए पी जाते हैं एक साल में वह 70 करोड किलो ग्राम होती है और एक किलो चाइ डेड़ सो रुपई की आती है तो 70 करोड किलो ग्राम चाए को गुरा करें गे तो 90,000 करोड से ऊपर का बिल बैठता है चाए पीने का इस देश का ऐसे मूर्ख लोग हैं इस देश में उठते ही चाय। कुछ भी काम बाद में करेंगे चाय पेले ही संडास और टटी भी बाद में जाएंगे चाय पेले पियेंगे पिएंगे। कहते हैं टटी उद aquestaरती नहीं बिना चाय टी ऊचते ही चाय- और सोते चाय- और सरकारी अव दफ्तरों में तो चाई के अलावा कुछ होता ही नहीं है जब कभी चले जाओ कहां गया भई आदमी चाई पीने गया कहां गया चाई पीने गया सारे रिश्वत के काम चाई के नाम पर सारे घूस खोरी के काम चाई के नाम पर चाय पीने चलो देदो पैसे वो कहते है ना कोई भी करमचारी कहागा जी चाय पीने चलो समझ लो पैसे मांग रहा है तो खर्चा पानी सब चाय के नाम पर ये चाय बंद करो और ये चाय इसलिए बंद करो कि ये हिंदुस्तानी नहीं है अंग्रेजों की लाई हुई है, अंग्रेजों के पहले इस देश में कोई चाय पीता नहीं था, क्योंकि हमें जरूरत ही नहीं चाय पीने की, चाय तो गरम देश के, सौरी, ठंडे देश के लोगों को पीने की चीज है, क्योंकि गरमी लाती है, ब्लट प्रेशर बढ़ाती है अठंडे देश तो यूरोप और अमेरिका और कनाडा के हैं हम तो गरम देश वाले हम क्यों पियें हम तो दूद पियें, दही पियें, लसी पियें, छाज पियें, मठा पियें नीबू की शिकन्जी पीए, नारियल का पानी पीए, संत्रे का रस पीए, मुसम्मी का रस पीए अपने पास तो पीने के लिए इतनी चीज़े हैं, हमको क्यों पीना चाए? आयरुवेद में चाय निशिद्ध है आपको मालगए और आप इसे बार बार पीते हैं तो बड़ा नुकसान है, सबसे बड़ा नुकसान है कि पेट की ऐसीडिटी बढ़ाती है, अमलता बढ़ाती है, चाय में केमीकल जितने भी हैं वो सब ऐसीडिक हैं और पेट की अमलता बढ़ेगी तो खून की अमलता बढ़ेगी रक्त की ऐसिडिटी बढ़ेगी तो रक्त में फिर असी तरह के रोग पैदा होंगे और उन रोगों से लड़ने के लिए फिर आपको और हजारों करोड खर्च करने पढ़ेंगे तो चाए पीओ उसमें सत्तर हजार नब्बे हजार करोड खर्च हो फिर चाए से जो रोग पैदा हो उसमें और हजारों करोड खर्च हो क्यों फाल तू खर्च कर रहे हैं बंद कर दो जरूरत नहीं है इसको पी नहीं और ये नशा है रोज पीओ फिर एक दिन ना पिओ तो सिर में दर्ध होता है नशा है, बिलकुल ये शराप की तरह बंद करो इसको आप मत पिओ, किसी महमान को भी मत पिलो हाँ, जो आप नहीं करो तो मेहमान को क्यों करवान तो फिर आप दोलोगे फिर क्या करें विकल्प मैं बताता हूं दूद पियो मैंने एक दिन हिसाब लगाया कि 90,000 क्रोड की जो हम चाय पी रहे हैं इतने ही करोड का दूद पी ले तो गाय का कतल आज और अभी से बंद कराना पड़ेगा ।ब यही बीस करोड गाय बचएगी नहीं तो नहीं बचएगी तो कतल होने के लिए जो गाय जा रहे है यह रूख जाएगी। और यह जो गाय बीस करोड हो गई हर गाए साल में कम से कम एक बच्छडा यदा एक बच्छिया देती है तो कितने बैल हो जाएंगे और इतने बैल हो गए तो खेती के काम आएंगे तो ट्रैक्टर खतम हो जाएगा डीजल का खरचा पूरी तरह से बंद हो जाएगा किसानों का और जो बैल और गाय बढ़ गए तो गोबर बहुत हो जाएगा और गोबर इतना हो जाएगा कि हर खेत में डालने के लिए मिल जाएगा यूरिया खरीदना नहीं पड़ेगा डियेपी डालना नहीं पड़ेगा यूरिया डियेपी का 480,000 करोड का खर्चा बच जाएगा और जो गाए बेल बहुत हो गए तो उनका मूत्र भी बहुत होगा उस मूत्र को इकठा करके छड़कते रहें तो फसल पे कीड़े नहीं आएंगे तो कीड़े मारने की जो दवाएं डालनी पड़ती हैं एंडोसलफान, मेलाथियान, पेराथियान, बेंजीन, एकसाकलॉराइड ये सब्बंद हो जाएंगी इसका दो लाक करोड और बच जाएगा देश को कितने फाइदे हैं देखुआ बस एक काम करो चाए मत पियो दूद पियो दूद एक कब दूद पिलो और आप दूद पियोगे तो पैसा किसी किसान के ही हाथ जाने वाला है चाए पियोगे तो पैसा बुरुकबॉंड कमपनी के हाथ जाएगा लिप्टन के हाथ जाएगा टी सिटी के हाथ जाएगा गौटफरे फिलिप्स के ये सब विदेशी कमपनिया है लूट के पैसा अपने देश में ले जाएंगे हम वही ठंठन गोपाल पहले इस इंडिया कंपनी लूटती थी अब ये लूटेंगे तो बंद कर दो आप इसे तुरंट बंद कर दो फिर पीना क्या है दूद पीलो जिनको दूद अच्छा नहीं लगता वो नीबू की शिकंजी पीले नारियल का पानी पीले संत्रे का रस पीले मुसंभी का रस पीले और कुछ नहीं अच्छा लगता तो पानी को खूब गरम करके चाई की तरह से पीले पानी ही पीलो चाई की तरह से तुलसी की पत्ती डाल लो अधरेक डाल लो परम पुझनिय स्वामी जी ने एक फॉर्मूले से एक दिव्य पे बनाया वो पीलो चाई से अच्छा है वो हिर्दय घात के लोगियों के लिए भी ब्लड प्रेशर के लोगियों के लिए भी डायब उसको पीओगे तो पैसा हमारे ट्रस्ट में आएगा, हमारे ट्रस्ट यही काम करने वाला है, कुछ और नहीं करने वाला है, तो आप तो बंद कर दो कल से, कोशिश करो, आपका जीवन बदलना शुरू होगा, देश के लिए, हम बदल रहे हैं देश के लिए, यहां से शुरू करने, दूसरा एक बदला और हो जाए तो बहुत अच्छा है, फाल तू का एकदम खर्चा हम करते हैं, बीडी, सिगरेट, गुठका, तंबाकू और दारू का, फाल तू कर्चा, बीसियों हजार करोड रुपए हम बरबाद कर देते हैं, एक गुठके का पाउच है, चार पांच रुपए का, मुश्किल से उसमें दस ग्राम निकलता है, अब तो पांच ग्राम ही हो गया है, दस ग्राम आट नो हजार रुपए किलो का गुठका क्यों खा रहे हो, गुठका खाके गाल गलेगा, कैंसर होगा, मरोगे आप सब, बीस लाख लोग मरते हैं हर साल इस देश में कैंसर से, गुठका खाके, बीड़ी पीके, सिगरेट पीके, बंद करो ये भी फालतो खर्चा, बीड़ी का, पिर आपका बंद करो, ये खर्चा बचाओ, फिर आप बोलोगे जी छूटता नहीं है, छोडने के तरीके में बता सकता हूँ, गुठका जो किसी का छुडाना हो, तो उसकी सबसे अच्छी दवा है अदरक, अदरक है ना, उसके छोटे छोटे टुकडे करो, उसमें हो, चवाना नहीं, गुठका खाने की यादी नहीं आई, बहुत सरल है, बहुत आसा है, ऐसे बिली सिग्रेट छोड़ना है, तो उसमें भी अदरक काम आता है, शराब छोड़नी है, तो भी काम आता है, अदरक में है क्या, एक केमिकल है, उसका नाम है सल्फर, ये वैसन करन वालों के शरीद में सल्फर बहुत कम हो जाता है, तो इसकी तलब लगती है, बाहर से पूरती करने के लिए, तो वो अधरक से पूरती कर लो, एक टूथ पेस्ट, तीस रुपए का सो ग्राम आता है, तीन सो रुपए किलो, अब तीन सा रुपए किलो का पेस्ट रगडते ह और थूकते हैं गार के दो सोर उपाई के लोगत गी रोटी पे लगाके खाते हैं तीनु सोर उपाई के लोगत वास्वेशन में आज थूकते चले आते हैं हम बड़े सिमारड मैं उनसे कहता हूँ और स्मार्ट बनो तो कहते हैं क्या करें मैं कहता हूँ ये 300 रूपए के लोग का पेस्ट इतना महंगा इसको थूकते क्यों हो रोटी पे लगा लगा के खा लो क्योंकि घी से तो महंगा है फाल तो खर्चा पेस्ट का हमारे देश में 20-25 साल पहले तक कोई नहीं करता था ये पेस्ट ये टीवी के विग्यापन में देख देख के हमारा दिमाग खराब हो गया ब्रश ले आते हैं पेस्ट ले आते हैं आपको मैं गहरी बात कहना चाहता हूँ वह ये अमेरिका और चेतावनी लिखी रहती है अंग्रेजी भाशा में गया लिखा रहता है इट इस कारसी नो जैने कंसर सभी टूथ पेस्ट कैंसर करते हैं क्यों टूथ पेस्ट बनाने में केमीकल डाला जाता उसका नाम है सोडियम लॉरेल सल्फिड वो कैंसर करता है और यह केमीकल डाले ब में यही chemical होता है washing powder में यही chemical है detergent powder में वो ही chemical है toothpaste में वो ही chemical है shampoo में सब में एक ही chemical है सब की quality एक है अब हम पढ़े लिखे लोगों को क्या लगता है जो paste में ज्ञाग जादा बने वो उतना ही अच्छा तो shampoo से दात साफ करो फिर तो बहुत ज्ञाग बनता है उसमें shaving cream लगाओ दांतों में खूब ज्ञाग देगी यह ज्ञाग बनाने वाला chemical बहुत खराब है अमेरिका में तो दांतों के डॉक्टर है न वो पेशेंट को जब समझाते हैं तो एक ही और एक महत्यों की बात है कि सब टूथ पेस्ट, कॉलगेट, क्लोजब, पेपसिडेंट, सिवाका, फॉरेंच जितने भी हैं यह मरे हुए जानवरों की हड्डियों से बनते हैं हमारे देश में हजारों कतल खाने चलते हैं, 36,000 कतल खाने हैं इस देश में जो चलते हैं उनमें 4.5 करोड जानवर कटते हैं हर साल, उनका मास बजार में बिकता, उनकी जो हड्डियां हैं वो पेस्ट बनाने वाली कमपनियां खरीते हैं हड्डियों को सुखा कर पाउडर बनाते हैं फिर उससे पेस्ट बनता है और रोज सुबह हम दातों पे घिसते हैं धर्म का नाश करते हैं बंद कर दो आप अच्छा ने तो आप बोलोगे क्या होगा पैसे बचेंगे आपके देश के पैसे बचेंगे अब आप दात कैसे साफ करेंगे दात साफ करो नीम के दातुन से बबूल के दातुन से करंज के दातुन से पाकड के दातुन से टेक्स फ्री कॉस्ट फ्री साइड इफेक्ट नहीं है एक्सपारी डेट कुछ भी नहीं हर गाओं में दातुन मिलती है गली-गली मिलती है आसानी से उपलब दे तो वही आप करो आप बोलोगे जी दातुन करेंगे तो पेड़ खतम हो जाएंगे उसका भी हिसाब बताता हूँ एक दातुन को साथ दिन करना तो पेड़ कभी भी खतम नहीं होगे क्यों दातुन के लिए जो डंडी तोड़ते है न तो जितनी आप तोड़ते हैं साथ दिन में उतनी बड़ी फिर हो जाती है वो मैंटेन रहता वो साइकल तो एक दातुन तोड़ो साथ दिन चलाओ कैसे दातुन को चबा लिया आगे का हिस्सा चाकु से काट दिया रात को पानी में डाल के रखा दूसरे दिन फिर चबा लिया छे साथ दिन तक चल जाएगा अब कुछ लोग मुझे कहते हैं यह तो बड़ी गंदी बात है एक ही दातुन को साथ दिन कैसे करें तो आप यह बताओ एक टूथ ब्रश को कितने दिन कर लेते हो एक एक साल ब्रश रगड़ लेते हैं तो दातुन साथ दिन करने में क्या बुराई और दातुन तो फ्रेश है ना क्योंकि आगे का काट दिया दातुन आप करो और दातुन करना है तो दो फाइदे एक तो दात मजबूत मसूले स्वस्त और फोकट में हो जाएगा सब काम खर्चा बच गया और मैंने एक दिन सोचा कि हम पेस्ट बंद ही कर दें और उतने ही पैसे में दातुन खरीदने लगें और एक दातुन पचास पैसे का ही बिके मान लो तो 35 से 40 लाख लोगों को तो रोजगार दातुन बेचने से ही मिल सकता है पूरे देश आप कभी बंबई जाओ तो बंबई के सबी रेलवे स्टेशन पे दातुन मिलता है एक रुपए का दो दो रुपए का तीन तीन रुपए का चार जो बंबई में मिल सकता है तो होशंगाबाद में भी मिल सकता है रोजगार बढ़ा सकते हैं तो पेस्ट बंद करके, ब्रश बंद करके दातुन करें, दातुन कर भी नहीं मिले, कोई मजबूरी हो जाए, तो दंतमंजन कर लें, बहुत सारे दंतमंजन भारत में बनते हैं, और दंतमंजन घर में बना सकते हैं, थोड़ा हल्दी लेलो, थोड़ा नमक लेलो, थोड़ा त पूरे देश का 50 करोड़ मर्द हैं जो shaving cream में हजारों करोड़ खर्च करते हैं या तो स्वामी रामदेव जी की तरह से दाड़ी रख लो तो खर्चा बचेगा दाड़ी नहीं है तो बिना shaving cream के दाड़ी बनाओ खर्चा बचेगा आप बोलेंगे कैसे बनाए मैं आपको तरीका बताता हूँ थोड़ा दूद ले लो दूद कच्छा दूद उसको चहरे में लगाओ चहरा एकदम soft हो जाता है इसके फिर razor चलाओ बहुत चिकनी दाड़ी बनती है मैं दस साल से बनाता हूँ और चार फाइदे हैं इसके पहला फाइदा blade का खर्चा कम क्योंकि जब दूद लगाते हैं तो चिकना ही बढ़ जाती है तो razor आसानी से चलता है तो blade कम घिसता है तो blade का फाइदा दूसरा फाइदा दूद लगाओ तो गंदगी निकल जाती है चेहरे की दूद जो है न बेस्ट क्वालिटी क्लिंजिंग एजेंट है जितने बड़े-बड़े ब्यूटी पॉरलर से न वहां सब मिल्क क्लिंजिंग ही होता है दूद से ही चेहरा साफ करते हैं तो रोज दूद लगाएंगे चेहरा साफ रहेगा कील मुहा से नहीं निकलेगे चेहरा चमकेगा आप सब समार्ड हो जाएगे फोकट में समार्ड बनने का तरीका बता रहा हूं दूद से दाड़ी बना ओ दूद ना मिले तो दही से बना लो, थोड़ा दही लगा लिया, रेजर चला लिया, नहीं तो गरम पानी ले लो, गरम पानी से भी दाड़ी बनती है, नहीं तो नहाते समय दाड़ी बना लो, नहीं तो सबसे आसान तरीका है कि एक बून तेल ले लो, पानी में मिला के चहरे पर लगाके रेजर चलाओ एकदम डीप कट होता है क्लीन शेव होते हैं शेविंग क्रीम का फालतू- खर्चा बंद कर दो को फिर और एक फालतू- खर्चा आप बंद कर सकते हो साबुन का फालतू- साबुन जादा मत लगाओ तो कैसे नहाएं, बेसन से नहाओ, चनी के आठे से, मुलतानी मिट्टी से नहाओ नहीं तो तौलिया भिगा लो पानी में, गीले तौलिया से शरीर रगड़ लो, पानी से नहा लो नहीं तो दूद से नहा लो हमारे देश में महाशिवरात्री का त्योहार आता है, शंकर भगवान को दूद से नहाते हैं तो भगत क्यों नहीं दूद से नहा सकते हैं, जब भगवान नहा सकते हैं, तो भगत नहा सकते हैं हम जब बुजरुगों के पाउं छूते हैं ना तो वो आशीरवाद देते हैं दूदो नहाओ पूतों फलो कभी किसी ने ऐसा आशीरवाद दिया लक्स लगाओ पूतों फलो या लाइफ बॉई लगाओ पुत्रियां फलो हमेशा कहते हैं दूदो नहाओ पूतो फलो तो बुजरुगों की इतनी तो मानों के दूद से नहाओ अब दूद से नहाने के फाइदे क्या हैं दूद से नहाने का फाइदा एक तो दूद की बिक्री बढ़ेगी पशुधन भड़ेगा पशुधन ही देश का धन है वो कहते दे ना गोधन गजदन बाजधन और रतंधन खान तो गाय पशु ये सब धन है देश का संपत्ति है बोजा नहीं है कोई दूद की डिवान बड़े तो यही होने वाला है और दूद से ना आएंगे तो और एक फाइदा है साब उनका खर्चा कम दूद से ना आएंगे तो और एक फाइदा गंदगी निकल जाती है आप थोड़ा दूद ले लो चेहरे पे लगाओ फिर रूई से चेहरा पूछो एक कि वह सोप क्लिंजिंग कहीं नहीं होता है तो आप सोचो नहाना दूद से शुरू करो एक दो चम्मच दूद लगता है एक दो चम्मच कच्छा दूद लेके तेल की तरह से रगड़ लो पानी से नहालो तो तवचा एकदम नरम रहती है तो तो कोल्ड क्रीम का खर्चा बचे लोग फेरन लवली लगा लगा के परेशान है कहते हैं इससे गोरा पनाता है मैंने एक भैस को चार साल लगा के देख लिया वह अभी भी काली की काली है धुनिया में ऐसी कोई क्रीम नहीं है जो काला यह जो और जो काला गोरा हो जाता फेरण लवली से तो अफरीका वाले तो सब गोरे खोते कोई क Finnish काले को गोरा नहीं बना सकते यह तो मूर्ख बनाते हिए बिग्ज्या और हम कितना खर्चा करते हैं 25 फेरेन लवली 40 रुपए की हैं 50 ग्राम असी की 100 ग्राम 160 की एक किलो 1600 रुपए की अब 1600 रुपए किलो की क्रीम लगाते हैं 400 रुपए किलो बादाम नहीं खाते क्या मुर्खता है बंढकरो ये क्रीम पाउडर लिपिस्टिक नेल पॉलिष सब बंढकर दो फालतु का बहुत खर्चा बचेगा फिर आप कहेंगे सुंदर्ता नहीं आएगी सुंदर्ता गुण कर्म और सोंभाउ से आती एक मुण कर्म लिपिस्टिक से नहीं आती तो गुण कर्म स्वभाव पर याद करते हैं सुन्दरता से किसी को याद नहीं किया जाता इस देश हम जहासी रानी लक्षमी भाई को याद करते हैं इसलिए कि बहुत गोरी थी या कित्तूर चनम्मा को इसलिए याद करते हैं कि बड़ी गोरी थी, सुन्दर थी, नहीं, उसने काम ऐसा किया देश के लिए, इसलिए याद करते हैं, कर्म किया, गुण उसमें ऐसे थे, तो गुण याद रखे जाते हैं, कर्म याद रखे, कभी कोई आदमी मरता है न, तो ऐसे कोई याद नहीं करता हो, मर गया, कितना गोरा था, बिचारा मर गया, कोई याद नहीं करते हैं, हमेशा याद करते हैं, कितना गुणी था, देश भक्त था, राष्ट भक्त था, धर्म प्रेमी था, मर गया, ऐसे याद करते हैं, गुण याद होते हैं, कर्म याद होते है सुभाव याद होता है, सुन्दर्ता याद नहीं रहती, क्योंकि सुन्दर्ता च्छनिक है, नश्वर है, हमेशा नहीं रहती, क्यों फस गए इसमें फिर क्रीम पाउडर लिपस्टिक, हम तो इंदुस्तानी लोग कहते हैं, आत्मा की सुन्दर्ता की बात है, शरीर में काम फ बचा सकते हैं अगर जिन्दगी में एक सूत्र पालन करें सिंपल लिविंग हाई थिंग कि जीवन सरल हो विचार उच्छ से उच्छ तम इतने से दो लाक बत्ती सदार करोड बचा सकते हैं तो आप बचाने की कोशिश करो अगर आपकी जिन्दगी एक जोड़े जूते में चलती है तो दूसरा मत खरीदो तब तक जब तक वो फटे नहीं एक जोड़े चपल में जिन्दगी चलती है तब तक मत खरीदो जब तक वो फटे नहीं दो शर्ट दो पैंट जब तक चल रहे हैं तब तक दूसरा मत बनवाओ जब तक पहला फटे नहीं इस तरह क सोचना अगर हम शुरू कर दें भगवान ने हमें गरीब नहीं बनाया लेकिन हम गरीबी को समझ कर सोचकर अपने जीवन में धारण करें ताकि 84 करूर हमारे गरीब अमीर हो जाएं समर्द शाली हो जाएं हमें उनके लिए यह सोचना आप बस अपने जीवन में करो और भारत का हर महान व्यक्ति यही किया गांदी जी को देखो बैरिस्टर पास लल्ल्म सब किया टाई लगाने वाले सूट पहनने वाले कोट पहनने वाले सब छोड़ दिया ल महात्मा कहना शुरू कर दिया श्री राम ने घर छोड़ दिया महल छोड़ दिया सुख छोड़ दिया सुविदाएं चोड़ दी वन में चले गए कश्ट जहलना शुरू किया तभी उनको मर्यादा पुरुशुत्तम कहना हमने शुरू किया महावीर ने जब अपना घर छोड़ा परिवार छोड़ा बैवव छोड़ा संसार छोड़ा तो हमने उसको तीर ठांग कर कहना शुरू कर दिया भगवान मान दिया गौतम बुद्ध ने जब सब कुछ छोड़ा महल सुख सुविदाय तब उनको महात्मा कहा गया इस देश में जिसने जितना जादा त्याक किया वो उतने ही उचे सिंगहासन पर बैठा यही हमारी परमपरा है भोग करना हमारी परमपरा नहीं त्याक करना और त्याक करना तो देश के लिए समाज के लिए अपने भाई बांधवों के लिए ये सोचकर अगर हम अपने जीव अपने जीवन में ऐसा करो, खर्चा और कम हो सकता, बीमार पढ़ना बंद कर दो, बहुत खर्चा बचे, हर साल हम साड़े छे लाख करोड रुपए खर्च करते हैं बीमारीयों के इलाज पर, और इलाज नहीं हो पाता, कोई बीमारी ठीक नहीं हो रही, ना ब्लड प्रेशर ठीक हो रहा है, ना डायबिटीस ठीक हो रही है, ना हर्ट अटेक, ना काडियकरस, ना ब्रेन हमरेज, एक भी बीमारी ठीक नहीं हो रही, शाड़े छे लाख करोड खर्च कर रहे हैं हर साल, तो रास्ता क्या है, बीमार पढ़ना बंद करो, तभी बीमारी ठीक होगी, बीम से साड़े साथ आस्ता चैनल पर कोई पैसा नहीं लगता कोई फीस नहीं लगता शुरू करो चालू हो जाओ थोड़ा बस्त्रिका कर लिया थोड़ा कपाल भाती कर लिया थोड़ा नलोम विलोम कर लिया थोड़ा उदगीत कर लिया थोड़ा प्रणव कर लिया छे साथ प्राणायाम वो बताते हैं वो आप ध्यान से कर लो आदा पौना घंटे ही रोज कर लो तो आपका बलेट प्रेशर आपका डाइबिटीज आपका अर्थराइटिस ऐसी बीसी ओ नहीं पचासी ओ नहीं सेकड़ों बीमारियों से आप बचे लिए और दूसरों को करव जाके ये सब निशुलक है इसमें कोई फीस नहीं लगती ये सारे हमारे पदादिकारी पहले योग सिखशक हैं बाद में पदादिकारी हैं ये सब कक्षाएं लेते हैं सब सिखाते हैं प्राणायाम हमारे या नियम ही है कि पदादिकारी वही हो सकता है जो खुद सीखा हु और दूसरों को सिखाता हो तो आप इनसे कभी भी सीख सकते हैं और खुद कर सकते हैं महीने में कुछ special class भी ये लोग आपकी करा सकते हैं चार दिन पांच दिन महीने में और सामनिक अख्षाएं तो रोज चल सकती हैं तो योग प्रणायम से आप स्वस्थ रहना सीख लो और थोड़ा आयुरुवेद के मोटे मोटे कुछ नियम अपने जीवन में आप जान लो तो बीमारियां आएंगी ही नए आयुरुवेद में एक बड़ी महान व्यक्ति हुए उनका नाम था बागवट जैसे चरक थे ना शुशुरुत वैसे बागवट उन्होंने कुछ नियम बनाए और उनका यह कहना है कि जो व्यक्ति नियमों का पालन करें बीमारी नहीं पड़ सकता आप उन नियमों का पालन कर लो बहुत आसान नियम है महरशी बागवट कहते हैं वात पित्त कफ तीनों को संतुलित रखो तो बीमारी आएगी नहीं बस इतनी सी बात है अब वात पित्त कफ को संतुलित रखने के लिए क्या क्या करें तीन चार उनके छोट छोटे नियम आ खाना खाने के तुरंद बाद पानी मत पियो पानी एक से डिड़ घंटे के बाद पियो क्योंकि जैसे हम खाना काते हैं तो पेट में अगनी जलती है उसको जठर अगनी कहते हैं वही खाने को पचाती है अब आप खाना काते ही पानी पी लेते हैं तो अगनी शान्त हो जात जैसा है मत पिए एक डिड़ घंटे बाद पिए दूसरा उनका निया में पानी घूट-घूट घूट फ़रके पिए एक एक सिप क्यों मूँ की ला रहे न वो पूरी पानी में मिलके अंदर जानी चाहिए क्योंकि ये मूँ की ला रहे न ये चारी है और पेट में अमल बनता है चार और अगर मिलता रहे तो न्यूटरल कर देता है एक दूसरे को तो पेट न्यूट्रल रहे तो जिन्दगी में बीमारी नहीं आती इसलिए पानी घूट घूट पीओ, एक-एक सिप करके आप पशूओं को देखो, पक्षियों को देखो, एक-एक घूट पानी पीते हैं चुडिया को देखो, पानी पीते हूँ एक-एक ड्रॉप पानी का उठाती है, एक बून, फिर ऐसे-ऐसे मूँ चलाती है, फिर पीती है सभी जानवरों को देखो, कुट्ता पानी चाट-चाट के पीता है शेर, चीता, लकडभगा, ये सब पानी को सिप करके पीते है और किसी चलिया को आपने ओवरवेट नहीं देखा होगा किसी जानवर को डाइबिटीस नहीं है, कोई ओवरवेट नहीं है क्यों? सब सिप करके पानी पीते है मनुष्य है जो गटा-गट, गटा-गट, गटा-गट पीता है और वजन के लिए, फ्राइबिटीस के लिए परेशान है, अर्थराइटिस से परेशान है आप पानी सिप सिप पीने लगो, बहुत फाइदा है इतना फाइदा है कि आप सोच नहीं सकते तो पहला आप नियम है, खाने के एक जड़ घंटे बाद पानी पीओ, दूसरा नियम पानी गूट-गूट पीओ, तीसरा नियम है बागबट जी का सबेरे सो कर उठो तो सबसे पहले पानी पीओ, दिन की शुरुआत पानी से करो बिना मूध बहने पानी पीओ, बिना कुला की पानी पीओ, रात की मुँघ की लार जम्हा हो गई ना वह सब पेट में लेके जाओ, थूको मत क्यूंगी वह बहुत कीमति हैं, सुबह-सुबह क्या होता है, पेו ह्ता पेट खाली होता है तो समय गलती से भी मत पीना कितनी भी प्यास लगे तेज गला सूखता हो ठंडा नी पीना साधा पानी पीना या गुन गुना पीना क्यों ठंडा पानी पीते ही सारी गड़गड होती है पेट तो गरम है पानी तो ठंडा है गरम पेट में ठंडा पानी डालेंगे तो पेट पानी को गरम करेगा नहीं तो आप मर जाएंगे पानी अगर पेट में ठंडा बना रहे तीन मिनट तक तो लीवर, किड्नी सारे फंक्शन बंद कर देते हैं क्योंकि लीवर और किड्नी को फंक्शन करने के लिए गर्मी चाहिए ठंडा पन नहीं चाहिए हर्ट फंक्शन बंद कर देता है तो तीन मिनट में वो पानी को गरम करना पड़ता है पेट को और पानी गरम करने के लिए उर्जा चाहिए गर्मी चाहिए गर्मी कहां से आएगी खून में से तो सारे शरीर का खून पानी को गरम करने में लग जाता है तो तीन मिनट तक शरीर के सबी अंगों में खून की कमी आ जाती है और एक दिन में दस गिलास आपने ठंडा पानी पिया तो तीन मिनट के हिसाब से सोचो तीस मिनट और एक साल में हजारों गिलास पानी पिया तो सोचो कोई अंग हमेशा के लिए आपका खतम हो जाएगा अगर बलड की कमी जादा हो गई तो फिर बदल नहीं पाएंगे उसको आप लीवर खराब हो गया तो ट्रांस्प्लांट करने में पंद्र लाग का खर्चा है किड़नी खराब हो जाएं तो धाई तीन लाग का खर्चा है हर्ड खराब हो जाएं तो साथ आट लाग का खर्चा है क्यों आप रिस्क ले रहे हैं मत पियो ठंडा पानी फ्रिज में पानी रखना बंद कर दो फ्रिज पानी रखने के लिए नहीं है दवा रखने के लिए तो आप मत पीओ दूसरे को मत पिलाओ हमेशा साधा पानी पीओ गुनगुना पानी पीओ सर्दियों में तो बहुत अच्छा है गर्मियों में मिट्टी के घड़े का पी सकते हैं बारिश में तो पानी को उबाल कर ही पीना सबसे अच्छा जॉन्डिस से भी बचें तो ये छोट छोट नियम है खाने के एक गंटे बाद पानी पीना पानी गूट गूट पीना सबेरे उठते ही पहले पानी पीना ठंडा पानी कभी नहीं पीना पानी को हमेशा बैठ के पीना खड़े खड़े नहीं खड़े खड़े पीया हुआ पानी सब अर्थराइटिस का तकलीफ पढ़ाता है गुटने का दर्ध कमर का दर्ध हमेशा बैठके पीना ऐसे ही खाना खाओ तो खाने को इतना चबाओ जितने आपके दांत 32 दांत हैं तो 32 बार चबाओ रोटी का टुकडा मुँ में रखके 32 बार चबाओ लार के साथ गुलके पानी जैसा हो के अंदर जाएगा बहुत अच्छी जिंदगी में सेहत रहेगी आपके खुब चबा के खाना खाओ और एक दो छोटी छोटी बाते हैं कि खाना खाते समय दो चीज़े ऐसी साथ में ना हो जो एक दूसरे की विरोधी हैं जैसे दूद और दही साथ में नहीं हो प्याज खाना है तो दूद मत खाओ दही खाना है तो प्याज नहीं होना चाहिए द याक्टो बेक्टीरियास Спच्च शरीमित है वह जीवित चाहिए शरीर को जैसे ही खुटकी नमक डालते हैं वतक चाहिए कि दिधाने चाहिए रहे हैं उसलिए नमक नहीना है तो ऐसी चुटी चुटी बाते हैं अगर हम हमारे जीवन में पालन करते एं तो बीमारी आती नहीं, तो खर्चा बचता है, तो देश की आमंदनी बढ़ती है, तो ये एक रास्ता है देश को बहतर बनाने का, अपने जीवन को सुखी बनाएं, हमारे देश में ही ये कहा जाता है, सर्वे भवन्त सुखिने, सर्वे संत निरामया, सर्वे भद्राण पश्यं हैं तो मां कश्यृष दुभावılan सब सुखी हों सब निरोगी हों ये भारत में हैं प्रार्थना और कहीं नहीं थो इस प्रार्थना को हम अमारे जीवन में उतारै हम शुखी बने दूसरों को सुखी बनाएं ये छोड़ छोड़ी ग्यान की बातें आपने सीखी दूसरों को सिखाएं सारे देश में घर-घर में गली-गली गाउं-गाउं ये जानकारी लोगों तक पहुंचाएं ये एक बड़ा काम और आप कर सकते हैं व्यक्तिकत रूप से तो ये मेरी आप से व्यक्तिकत अपील है कि थोड़ा जीवन बदलिए simple living and high thinking में जाइए फाल्तू खर्चे मत करिये और जो काम करने से देश का पैसा बेकार होता हो विदेश में जाता हो तो बिलकुल मत करिये माने विदेशी वस्तू गलती से भी मत करी आपको स्वामी जी बार बार कहते हैं टीवी में आता रहता है कि एक भी विदेशी तो देश का पैसा गया और वो पैसा फिर आएगा नहीं वापस देश में उस्तने पैसे की कमी जिंदगी भर रहेगी इसलिए आप अपने जीवन में एक स्वदेशी वस्तों के अपनाने का सिध्धान्त अब आप ये पूछोगे पता कैसे चलेगा कौन सी वस्तों विदेशी कौन सी स्वदेशी उसके लिए एक पत्रक बनाया है जीवन दर्शन एक पुस्तक है उसमें पीछे चपा हुआ है आप ले सकते हैं योग समीती वाले आपको दे सकते हैं चाप के अलग से भी दे सकते हैं वो जानकरी आपको हो जाएगी, बस मन में संकल्प आप करें, तो ये छोटे-छोटे कुछ संकल्प आप करें, देश के लिए, समाज के लिए, ये निवेदन करने आया, इतनी देर मैंने आप से ये सब बातें की, आपने बड़े ध्यान से सुनी, मैं आपका आभारी हूँ, आप इन बातों को दूसरों को सुनाएंगे, और भी आभारी रहूँगा, अब मेरी बातों पर अगर आपके मन में कोई प्रशना आता हो, कोई जिग्या सा होती हो, तो आप जरूर पूछें, मैं उत्तर देने की कोशिश करूँगा, मेरी एक ही विनंबर प्राथना है, कि अगर हम सब बैठें यहाँ, एक साथ, तो प्रशन पूछें, एक एक उठके जाने लगें, तो फिर प्रशन करना ठीक नहीं होगा, तो आप सब बैठेंगे, मैं भी बैठूँगा, प्रशन करना है, तो साथ में सुने, हो सकता है नो प्रशन आपके भी काम आ जाए आपके जीवारे, पीछे से प्रश्ण आया है वो यह है कि अपने देश में जो काला धन है जिसकी मात्रा मैंने बता ही ना 36 लाग करोड का इसके लिए कोई योजना है हां इसके लिए योजना यह है कि इस काले धन को सफेद बनाना है और इसको सफेद बनाने का एक ही मिनट का काम है कि आप इंकम टेक्स कानून को जिस दिन रद्द कर देंगे यह सारा काला धन अपने आप सफेद हो जाएगा और यह 36 लाग करोड कहीं छुपा हुआ रखा है लोगों के घरों में यह अपने आप बाहर आ जाएगा या तो लोग उसे बेंक में जमा कर देंगे या तो उसको कार खाने लगाने में उद्द्योग लगाने में इस्तेमाल करेंगे या उस पैसे का खर्चा करेंगे तीनों ही इस्तती में ये पैसा economy में घूमेगा अर्थ व्यवस्था में आ जाएगा अब 36 लाग करोड रुपए अगर अर्थ व्यवस्था में आता है तो इससे तो कितनी productivity हम बढ़ा सकते हैं पूरे देश की तो कालाधन जो पहले से तयार है जमा पड़ा है इसको भी बाहर निकालना है इसी के लिए income tax act में बड़ा संशोधन और फेर बदल करवाना है वो एक बड़ी योजना है उसकी भी कोशिश हमारी चल रहे है और कोई प्रश्च बारस वाइमान अभियान ये कर रहा है कि जो सिक्षा व्यवस्था हमारी इस समय है वो अंग्रेजों की है मैकॉले नाम का एक अंग्रेज आया उसने सिक्षा का पाठिक्रम बनाया उसके आधार पर इस्कूल चलते है सारे के सारे हम उस पाठिक्रम को बदलना चाहते है नया पाठिक्रम लाना चाहते है उसके लिए एक स्वदेशी सिक्षा का मॉडल हम बना रहे है और उसमें गु उपलब्द होती थी वह गरीब हो या मीर हो आपको मालू मैं श्रीक रश्ण और सुधामा एक ही जगए पढ़ते थे सुधामा के पास तो पैसे नहीं थे क्रश्ण तो करोड़पती थे करोड़पती का बेटा या रोड़पती का सब एक साथ पढ़ते थे क्योंकि fees नहीं लगती थी, तो सिक्षा तो निशोईखी होनी चाहिए, दूसरा, उस सिक्षा में जो ग्यान होता था, वो ऐसा होता था, तो जीवन के काम का, अभी जो सिक्षा है, इसमें ग्यान ऐसा है, जो जिन्दगी में कभी काम नहीं आता, जैसे, मैं खुद मेरे से प् खूब पढ़ा, खूब रटा, इम्तहानों में लिखा, नमबर भी लाया, लेकिन वो आज तक मेरी जिंदगी में काम नहीं आया, एक भी दिन काम नहीं आया, एक्स प्लस वाई हो निसको है, जब काम नहीं आया, तो क्यों पढ़ा मैंने, मेरे टीचर कहते हैं, काम उनको भी नहीं आया, लेकिन उन्होंने मुझे पढ़ाया, क्योंकि उनको किसी ने पढ़ाया, तो ये भीडिया दसान क्यों चलाना, तो जो ग्यान काम नहीं आता, उसको पूरा हटा देना ही अच्छा है, वो बोज़ा है, और जो हमें याद नहीं रहता, वो भी हटा देना अच्छ हमें बहुत सारी चीज़ें याद नहीं है हमारी पड़ाई की क्योंकि वो काम की नहीं है इसलिए याद नहीं है जो चीज़ें रोज काम आती हैं वो याद रहती हैं जो रोज काम नहीं आती वो बेकार है तो यो याद नहीं रहने वाला वो हटा दे, जो काम का नहीं है वो हटा दे, परिणाम जानते हैं क्या होगा, बारवी तक की सिक्षा किसी भी विद्यार्थी को दो-तीन साल में ही मिल जाएगी, उसका समय बच जाएगा, उसका नॉलेज बढ़ जाएगा, और फिर या इस्थानिय भाषा में, मराठी, तमिल, तेलगू, मल्यालम, कन्रण, उजगुजराती, उडिया, आसामी या हिंदी, इन में पूरी पढ़ाई हो, अंग्रेजी बिलकुल खतम हो, अंग्रेजी किसी को सीखनी है, भाषा के रूप में तो सीखे, जिनको विदेश जाना ह विदेश व्यापार करना है, वो अंग्रेजी सीखे, सब को मार मार के अंग्रेजी क्यों सिखाना, उससे उसका दिमाग कुंठित होता है, हमारे देश में पता है, बहुत प्रतिवाशाली बच्चे हैं, लेकिन अंग्रेजी में हमेशा फेल होते हैं, इसलिए आगे नहीं बढ़ पाते उनका गणित अच्छा है उनका फिजिक्स अच्छा उनका केमिस्ट्री अच्छा अंग्रेजी खराब होने में हैरानी क्या है क्योंकि अंग्रेजी हमारी भाशा नहीं है खराब तो होनी चाहिए हमें अंग्रेजी क्यों आनी चाहिए इंग्लेंड में किसको हिंदी आती है जो हमें अंग्रेजी आनी चाहिए जब वो हिंदी सीखने के लिए परेशान नहीं है तो हम अंग्रेजी सीखने के लिए क्यों मारमारी कर रहे हैं और हम ऐसे मूर्ख लोग है जो अंग्रे जी का बाजा बजाते रहते हैं अंग्रे जी राश्ट भाषा अंग्रे जी अंतराष्ट भाषा दुनिया में 200 देश हैं सबका मैंने पता कर लिया सिर्फ 14 देशों मुडेजी चलती है बागी नहीं अंग्रेजी चलती है और एसी मुर्खता पुर्व भाषा जिसका कोई ओर छोर नहीं है प्यूटी पुट तो ब्यूटी बुट और ब्यूटी बट तो प्यूटी पट C.O.T. Cut Beauty But तो P.O.T. Put होना चाहिए कि नहीं और अगर P.O.T. Put है तो Beauty But, C.O.T. Put होना चाहिए क्या मुर्खता पूरु भाशा है अंग्रेजी में लिखते हैं चोपडा C.O.P.A.R.A चोपडा लिखते हैं न अच्छा कहीं पर C.O.T. चोपडा कर देते हैं कहीं C.O.P.डा कर देते हैं अब कहां कर देते हैं Chemistry लिखते हैं तो C.O.T.E.M.I.S.T.R.Y वहाँ C.O.T.R.Y वहाँ C.O.T.R.Y यहाँ C.O.T.E.C.H है यहाँ C.O.P.डा हो गया वहाँ Hydro वहां chemistry है तो यहां कोपड़ा क्यों नहीं है कोई जवाब है मुर्ख तब पूर भाशा जिसका जिसका कोई grammar नहीं है उधार लिया हुआ सारी दुनिया से शब्द नहीं है उनके पास सब उधार लिया हुआ है शब्दों की इतनी कमी है अंग्रेजी में एक शब्द है अंकल ले देखे चाचा हो मामा हो मौसा हो फूपा हो ताउ हो सब अंकर हमारे यहां हो सकते हैं चाची हो ताई हो मामी हो मौसी हो सब आंटी क्योंकि शब्दी नहीं है जिस बाशा में शब्दों का इतना अकाल हो उसको हम कहें कि बड़ी अच्छी बाशा है हमारे पास हर बात के लिए एक खास शब्द है, उनके पास है ही नहीं। और अंग्रेजी के मूल शब्द तो बहुत कम हैं, लेटिन से उधार ले लिए, फ्रेंस से उधार ले लिए, जर्मन से ले लिए, फिर रशयन से ले लिए फिर इन से ले लिए खिचड़ी बना लिया उन्होंने अपना हम उसको बावा करते रहते हैं इसमें मत फसी और अंग्रे जी के कुछ शब्द तो इतने खराब हैं जिनको हम जानते नहीं बोलते रहते हैं फालतू में हमारे देश में अधकचरे लोग बहुत हैं अग्रॉअधिया अगराम दयाल माता जी है गाहित्री देवी बेटा है टिंकु अ और अभ्राम दयाल और गाहित्री देवी का टिंकू कहा से आया अब उनसे मैं पूछता हूँ भाई आपने इसका नाम टिंकू क्यों रखा कुछ मालूम नहीं फिर उनको दिखाता हूँ कि देखो टिंकू का अर्थ होता है आवारा लड़का अंग्रेजी में टिंकू उसको कहते हैं जो आवारा हो बाप की ना सुने मा की ना सुने आप अपने अच्छे खासे बच्चे को टिंकू टिंकू बोल बोल के आवारा करना चाहते नाम रखे हूँ बबली डबली डिंकल ट्विंपल पंपल पता नहीं क्या क्या ना कुछ लोग कैसे ना तो अंग्रेज हुए ना हिंदुस्तानी रह गए बीच के रह गए तृषण को हां वो कभी मिलेंगे एक राजीव दिख्षित शीज माइं मिसिज वाइव रेली शीज यूर मिसिस क्योंकि उनको मिसिस का मतलब नहीं माई मिसिस का मतलब जानते हैं मिसिस का मतलब होता है धरम-पत्नी को छोड़ कर कोई भी इस्त्री वह मिसिस होते हैं और यहां धरم-पत्नी को मिसिस बनाने में सब लगे रहता है एसी बोलते हैं oh he's my मिस्टर बूदा हो पती को छोड़कर कोई भी पुरुष मिस्टर होता है, और सबसे खराब अंग्रेजी का शब्द है मैडम, यह अंग्रेजी का तो है नहीं, यह फ्रेंच का शब्द है, फ्रेंच में शब्द है मादाम, M-A मा, D-A-M-E दाम, मा माने मेरा या मेरी, दाम माने महिला, इस्तरी, लड़की, मा दाम, मेरी महिला, मेरी इस्तरी, मेरी, जो भी कुछ है वो आपकी है, तो सब हो सकती है कि आपकी, मैडम, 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 जिसको देखो, उसको मैडम आप कहते रहते हो, क्या मूर्ख था आप सब करते हो, यह सब बंद करो, यह मैडम कहना, मिस्टर कहना मुझे तो इतनी खुंदक होती है कि कोई महिला अपने को मैडम कहलवाती कैसे है क्योंकि पते ही नहीं है उनको मैडम का अर्थ क्या है और ये तो बहुत ही खराब शब्दे हैं जैसे अंग्रेजी में हेड मास्टर, हेड मिस्ट्रेस आप तो सुन नहीं पाएंगे उनकी डेफिनेशन जो है मैं थोड़ी अंग्रेजी और अमरीकी सब्विता पर बहुत काम कर रहा हूँ रिसर्च बहुत किया है हर शब्द का एक इतिहास है अंग्रेजी में मिस्टर शब्द कहां से आया, मिस्स कहां से आया, मैडम कहां से आया इसका अपना पूरा हिस्ट्री है अगर वो जान ले, तब इस्तेमाल करें तब तो समझ में आता है बिना जाने बूजे हम इस्तेमाल करते हैं बंद करिए ये सब इसमें कोई शान की बात नहीं है श्रीमान कहिए श्रीमती कहिए श्रीमती कितना सुन्दर शब्द है श्री माने लक्षमी मती माने बुद्धी लक्षमी और श्रस्वती माने बुद्धी और लक्षमी जहां एक साथ हो वो श्रीमती वो मिसिस नहीं है दोनों अलग अलग चीज़ है तो गर्व करिए अपनी भाशा पर भाव रखिए अपनी भाशा जो व्यक्ति अपनी भाशा पर गर्व नहीं कर सकता वो किस पर करें भाशा, भूशा, भोजन, भजन, भेशज ये सब गर्व करने की चीज़ है अंग्रे जी में ये नहीं मिलेगा आपको अंग्रे जी सीखिये भाशा के रूप में उसमें बुराई नहीं है लेकिन उसको जीवन में ओड़िये और बिचाईये मत कभी दूर रखिये थोड़ा जबर जस्ती किसी पर रॉप जाड़ने के लिए अंग्रे जी बोलने लगे वो बहुत खराब है आप उसका अपमान कर रहे है तो ये कुछ बाते ध्यान रखे हम चाहते हैं भारत स्वाईमान की सिक्षा व्यवस्था ऐसी जिसमें अंग्रे जी की जरूरत ना पड़े मात्र भाषा में सारी पढ़ाई हो पाठिक्रम हमारा अपना हो मैकॉले वाला पाठिक्रम हमाटा दे गुर्कुल पद्धिती फिर से आए जहां सिक्षा निशुल्क मिले क्या करोडपती क्या रूटपती और विद्यार्थियों को जो पढ़ाया जाए वो ऐसा हो जो उनके जीवन में काम आए जो जीवन में काम नहीं आता वो पढ़ाने का कोई फाइबाई है उसके लिए हम एक अभ्यास करम बना रहे हैं बहुत जल्दी तयार हो जाएगा आपको मैं दे दूँगा आपकी इक्षा हो तो उस अभ्यास करम को आधार बना के यहां होशंगाबाद में भी गुरुकुल शुरू कर सकते एक नहीं दस कर सकते उसके लिए पहले सिक्षकों को तयार करेंगे जैसे अभी हम योग सिक्षक तयार करा रहे हैं वैसे ही इन गुरुकुलों के लिए सिक्षक तयार करेंगे उनके भी प्रसिक्षान शविर होंगे आप चाहें तो अपना गुरुकुल चला सकते हैं समू में चला सकते हैं पूरी सिक्षा व्यवस्था को हम बदलना चाहते और इस सिक्षा व्यवस्था में इम्तहान नहीं होगा परीक्षा नहीं होगी क्योंकि ग्यान की परीक्षा नहीं ली जा सकती ग्यान असीमित है कोई परीक्षा नहीं ले सकता उसकी ग्यान तो सीखना और सिखानी का काम होता करते थे कोई परिक्षा नहीं होती थी और सर्टिफिकेट के लिए कोई कुछ नहीं करता था ग्यान के लिए सारा होता था तो हम चाहते हैं कि वह सिक्षा-पद्दती आए उसके लिए हमारी कोशिश है कि अलग से बोर्ड बने इस देश जैसे एक CBSC बोर्ड है ICSC बोर्ड है ऐसे हम अपना अलग बोर्ड बनाएंगे उसके नीचे सब गुरुकुल चलाएंगे और उनकी मानिता वहीं से होगी तो अभी एक पतंजली विश्व विद्याले तो बनी रहा है थोड़े दिन में तयार हो जाएगा उसके नीचे ये सब क होगा बहुत बड़ा अभ्यान होने चाहिए क्योंकि सिक्षा अगर नहीं बदलेगी तो नया भारत नहीं बनेगा मूल से जड़ से तो हमें करना ही पड़ेगा तो वो भी कोशिश है अब इस विशेपर अगर मैं व्याख्यान दूता हूं तो तीन गंटे लगता है आपने जरूर करें बस यह चेतना के साथ करें ध्यान के साथ करें कि हमारा वोट कितना कीमती है आपका एक वोट किसी को 6,14,000 करोड रुपए लूटने का लाइसन्स दे देता है इसको ध्यान रखें हम हमारे वोट का इस्तेमाल करते हुए यह ध्यान नहीं रखते हम चुप्-चा जिस व्यक्ति को हमने दिया है वो इस लायक है भी या नहीं भी चुकि हम यह विचार नहीं करते इसलिए गुंडे, बदमास, चोर, उचके, लुचे, लफंगे, मवाली, जीप के पार्लिमेंट में पहुंच जाते बड़े-बड़े history cheater पार्लिमेंट में पहुंचे हुए, जिनके ऊपर बलातकार के मुकदमे चल रहे हैं, मर्डर के केस चल रहे हैं, वो पार्लिमेंट में पहुँचे हुए यह हमारी बेकदरी का नतीजा है, तो हम ध्यान रखें वोट देते समय कि यह कितना कीमती है, मेरा यह कहने का मतलब है, आप वोट जरूर करें, बिना वोट करें नहीं रहें, लेकिन जिसको वोट दे रहें हैं, वो आपके वोट का पात्र है या नहीं, इसको जरूर ध्यान मे ये सब चीज़ें आपकी ध्यान में होनी चाहिए उनको देखकर वोट करें और मैं आपसे इसपश्ट कहना चाहता हूं खुलके पारटी को कभी भी वोट ना करें प्रत्याशी को वोट करें हमारे यहां क्या होता ना पारटी एक साथ टिकेट बांट देती है चोर उचके लुचे लफंगे गुंडों को और एक पारटी ने गुंडों को दिया दूसरी उससे बड़े गुंडे को देती है क्योंकि गुंडाई गुंडे को टक्र दे सकता यह उनके तरक है कुतर हां व् उना प्रत्याशी खड़ा करें। यह मेरा कहना जो चरित्रवान है, जो आपके वोट की कदर कर सकता है, जो देश और समाज के लिए काम कर सकता हैं। उसको आप कड़ा करें और जिता के विधान सवा या लोकसवा में पोहुँचाए। पार्टियों के खड़े कि योहों को हर जाएं द्वस्त करें क्योंभी पार्टियां कई बार इतने घमंड और गुरूर में होती हैं वो क्या सोचते हैं हमने खड़ा कर दिया जीत नहीं वाला है अभी इनका ये घमंड तो तोड़ी ही देना है कि तुमने खड़ा किया हुआ हमेशा जीतेगा गारेंटी नहीं है लो अगर ये एक जगह हो सकता है तो सब जगह होना चाहिए ये चुनाओ में खड़े होने वाले प्रताशियों को बड़ा घमंड है बड़ा गुरूर है कि मैं तो जीत के आने वाला हूँ मुझे कौन हराने वाला है मैंने यहां मैनेज किया है मैंने बहां में इनका घमंड और गुरूर तो तूटना बहुत ज़रूरी है नहीं तो ये बहुत खतरनाफ होता है यही घमंड और गुरूर पूरे देश को इमरजेंसी तक लेके चला जाता है जिसमें सारे अधिकार लोगों की खतम करने पड़ता है यही घमंड हो गया था श्रीमती गांदी को कि मेरी सकता क कौन चुनोती दे सकता मैं तो सर्वे सर्वा इस देश की और वो काले दिन उन्होंने दिखाए इस देश को जो भगवान न करी दुबारा देखने पड़े इसी देश की जनता ने उनका घमंड तोड़ा था गुरूर तोड़ा था जो गांदी श्रीमती गांदी हारती नही जाए वो आपका प्रतिनित ही है मालिक नहीं है वो आपका सेवक है नौकर है वो मास्टर नहीं है इस देश का उसको उसकी जगह दिखा के रखो हमने इनको बहुत जादा सिर चड़ा लिया है अपने जन प्रतिनियों को हर बड़े छोटे काम में हम लेके पहुंच जाते है आओ नेता जी आओ नेता जी हमारा ये उद्धाटन हमारा वुद क्या दिमाग खराब कर रखा है आपने वो इस काम के लिए थोड़ी है जो आपका उद्धाटन करते फिर हैं वो कानून बनाने के लिए बेजे गये हैं विदाई काम हैं लोकसभा में वो ही काम करने देना चाहिए हरी जंडी हला रहे हैं जैसे कोई गार्ड खड़ा हो गया ट्रेन का उद्धाटन करने पहुंच गए किसी कहीं ऐसी इस्तति हमने बना रखी है क्यों दिमाग खराब किया हमारे पास क्या विद्ध्वानों की कमी हो गई है जो उद्धाटन करने को हमें नहीं मिलते या हमारे पास अच्छे लोगों की कोई कमी हो गई है अपने जीवन में थोड़े परिवर्तन लाइए इनको इनकी जगे रहने दीजे देखिए politics बहुत जरूरी है लेकिन कितनी जरूरी है एक मेरा सूत्र है इस पर आप हसिये मत चिंतन करिए विचार करिए हमारा पूरा घर होता है ना उसमें एक toilet होता है एक toilet के बरावर पूरी politics है बस वो पूरा घर नहीं है toilet में जाते हैं क्योंकि बिना जाए काम नहीं चलता उतना ही है politics इससे ज़्यादा नहीं है हमने इसको पूरा घर बना दिया हमारे घर का पूजा घर हमारे घर का रसोई घर हमारे घर का ड्रोइंग सब पॉलिटिक्स कर दिया मने समाज के हर अंग में इसको फैला दिया ये गड़बड हो गई है इससे संतुलन तूट गया हमारा विचार करने का आचरन करने का इस संतुलन को वापस लाने की जरूरत है पॉलिटिक्स आपके जीवन का छोटा सा हिस्सा है शायद 5%, 10%, बहुत अधिक तो 15% उसको उतना ही रखिए पूरा जीवन उसमें आपका डूब जाए ऐसा मत करिए समाज में उसके अलावा भी बहुत कुछ है करने के लिए और करवाने के लिए हम लोग भारस वाइबान की तरफ से यही करना चाहते हैं पॉलिटिक्स को थोड़ा सा हिस्सा मान कर बाकी काम उससे ज़्यादा बड़े हैं इस देश में उनको करने की तयारी इस भारस वाइबान की मदद से हो रही क्योंकि कोई पारिटी ये काम नहीं करेगी हमें ही करना पड़ेगा इसमें मानसिक्ता बनती है व्यवस्था से ये जो व्यवस्था है न वो लोगों को मजबूर करती है इस व्यवस्था में क्या है जो पैसे वाला है वही जिन्दा रह सकता है जो गरीब है उसके जिन्दा रहने के रास्ते बंद है इसलिए हर आदमी पैसे वाला बनना चाहता है क्योंकि व्यवस्था उसको जिन्दा नहीं रहने देती आप व्यवस्था को बदल दो और ऐसी कर दो कि गरीब से गरीब भी सम्मान के साथ जिन्दा रह सके इस व्यवस्था में तो किसी की आकंशन है ये लखपती होने की वो तो व्यवस्था की मजबूरी उसको तकलीफ देती है तो हम इस व्यवस्था को बदलना चाहते हैं जिसमें गरीब से गरीब भी सम्मान के साथ जी सके रह सके अमीर गरीब तो सभी समाज में रहेंगे क्योंकि हाथ की पांच उंगलिया है पांचों बराबर नहीं है थोड़ा बहुत अंतर तो रहेगा वो उतना ही रहना चाहिए जितना उंगलियों का है ये नहीं कि एक आदमी को रोज 20 रुपए भी नहीं है और एक को एक मिनट में 20 अजार है तो व्यवस्था बदलके आदमी के वन में आश्वस्ती जादा हम पैदा कर सकते हैं तब वो लग्ठपती बनने का ख्वाप छोड़ देगा क्योंकि उसे मालूम है कि रोड़पती होके भी वो सम्मान के साथ रह सकता है तो सम्मान बढ़ाना है उसका ऐसी व्यवस्था बनाने जी दो तीन छोड़े काम है एक तो ये काला धन खतम कर दीजे ब्रष्टाचार खतम हो जाएगा इंकम टेक्स की मदद से दूसरा काम ये कर दीजे कि जो ब्रष्टाचार करने वाले हैं उनको फांसी और मृत्तिव दंड की सजा कानून बना के जैसे आपने कानून बनाया ना बलातकारी आदमें उसको 14 साल की जेल या बलातकार करने के बाद मर्गे कर दिया तो फांसी ऐसे याँ बना दो कि आपने सरकारी पद पर रहते हुए ब्रष्टाचार किया जैसे चीन में हैं वहां फांसी की सजा है एक ही मिनट लगता गोली मार देते हूँ चीन में सरकारी पद पर रहते हुए आपने रिश्वत खाई और आप पकड़े गए तो भगवान भी नहीं बचा सकता तीन दिन नहीं लगते उनको तीसरे दिन तो गोली मार देते हूँ यह भी सही है कि करप्षन है लेकिन उनका करप्षन और हमारे करप्षन में जमीन आसमान का अंतर है उनका करप्षन वैसा ही है जैसे अमेरिका में उपर के लेवल पर टॉप में हमारे यह जैसे यह तैसिलदार के पास जाओ अपनी जमीन के कागज निकलवा दो पचास रु वहाँ आदमी बहुत आराम से जिन्दा रहता है चीन में क्या है उपर के लेवल पर करफशन है लेकिन पकड़ गए तो सजा इतनी कठोर है कि रूह काँप जाती है चीन में और इसी तरह का है मिलावट आपने की पकड़े गए तो कोई बचा नहीं सकता फांसी से अभी चीन में मिलावटी दूद पकड़ा गया केस आ गया तीन महीने में फैसला हो गया एक साथ पांच सो तेतालीस लोगों को फांसी पे चड़ा दिया चीन की सरकार में मिलावटी दूद पकड़ा गया एक साथ बिना मुरब्बत के अब हमारे यहां मिलावटी काम करने वाले सालों साल जिन्दा रहते हैं कोई उनको फरक ही नहीं पड़ता क्योंकि कानून ऐसे तो आप कानून कुछ जगे थोड़े कठोर बना दो ब्रश्टाचार के मिलावट खोरी के आप देखो इस पे बहु क्योंकि उसे मालूम है इससे सम्मान बढ़ता है आप दूसरे चीजों में सम्मान बढ़ा दो उसका कारीगरी का सम्मान बढ़ा दो ग्यान का सम्मान बढ़ा दो उसके नौलेज का सम्मान बढ़ा दो वो पैसे की तरफ जाएगा नहीं क्योंकि पैसा तो उतना ही चाहिए पीने के लिए सम्मान दूसरी चीजों से मिलने लगे पैसे के अलावा तो उस रास्ते पर लोग चल पड़ें ये तो हम जैसी गवस्था बनाएं वैसे बनने की बार जी करशी अगर लाबकारी हो गई तो नेताओं की राजनी डूब जाएगे नेता ये कहते हैं कि राजनी चलाने के लिए गरीबी रहनी ही चाहिए बुखमरी होनी ही चाहिए बेरोजगारी होनी मैं आपको बिना किसी लाग लपेट के कहता हूँ एक बूतपूर प्रधान मंत्री थे जो अब जीवित नहीं है उनका नाम था चंद्रशेकर एक बार मैंने उनसे ये बात की जो आपने मुझ से की कि क्रशी को लाबकारी क्यो पूरी क्रशी लाबकारी हो जाएगी अराम से हो जाएगी फिर मैंने का क्या मुश्किल है उन्होंने का हमें मुश्किल एक ही है कि अगर ये लाबकारी मूल में आ गए सारे किसान तो इनकी गरीबी खतम ये गरीब नहीं रहेंगे तो हमको नहीं पूछेंगे हमारी राजन है कि इनको लावकारी मून बें लिए तो मैंने का यह आप किरह हैं उन्ह ने Cars कि मैं नहीं कह रहा हूं सभी प्रदान मंत्र यही कहते हैं कि बस अंतर इतना है कि मैं खुलके कह रहा हूं बाकी परदे के पीछे कहते हैं तो कोई सरकार नहीं चाहती कि गरीबी बुक्मरी बेकारी खतम हो क्योंकि उससे उनका आधार ही खतम होता है उनका तो इमोशनल ब्लैक मेलिंग है ना गरीबी बुक्मरी बेकारी वो खतम नहीं होने देना चाहते इसलिए वो इसी व्यवस्था को चलाना चाहते अब आपके उपर है कि आप इसको ताकत लगाते खतम कर दें तो व्यवस्था आपके हिसाब से चलेगी यह हमारे लिए है मुख्य बात समझने बहुत आसान एकरशी लापकरी हो सकती है आप सिर्फ इतना गर्दो कि जैसे उद्योग पती अपने कोई भी उत्पाद का भाव तै करता है वैसे किसान अपने हर उत्पाद का भाव कुद तै करेगा बस बात खतम हो उसको जो लगता ग चीसान जो नहीं कर सकता अपने गेंवू का भाव तै कर वसको उत्पाद कर लेगा जिसको खरीदना खरीद में नहीं खरीदम ना खरीद विक्रेता भाव फिक्स करता है, ऐसे ही किसाम की एकॉनोमी में विक्रेता फिक्स करेगा, इतना ही करना है, पूरी क्रशी लापकरी हो जाएगी पीने का? आँ, बहुत अच्छा सवाल है इंका, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सवाल है इस सवाल को मैं थोड़ा और अच्छे से कहता हूँ, इन्होंने नहीं कहपा है, मैं कहता हूँ इनका ये कहना है, और इस देश में कुछ लोगों का ये कहना है, विशेश रूप से मिनका गंदी जैसे लोगों का ये कहना है कि दूद तो जानवरों के बच्चों के लिए है जैसे मा का दूद अपने बच्चे के लिए है वैसे ही जानवरों का दूद अपने बच्चे के लिए है ये उनका कहना है मैंने इसमें थोड़ा काम किया थोड़ा जानने की कोशिश की कि हमारे देश में गाय होती है बहल होती है भेंस होती है तो हमारे देश में ऐसी भी गाय है जो 60, 70, 80 लीटर दूद देती है थरपारकर, साहीवाल, कांकरेज, अमरत महल, राठी कुछ ब्यादा दूद देने वाली गाय है अब बचले का दूद जो होता है जो वो रोज पी सकता है वो उसके वजन का एक दस्वा हिस्सा होता है ये विज्ञान का नियम बता रहा हूँ आपको कोई भी बचला या बचली उसका जो कुल बजन है उसका एक बटे दस हिस्सा ही वो दूद पी सकता है मालो बच्छडे का बजन है 10 किलो कल पना करो जब वो पैदा होता है 15 किलो कल पना करो तो वो एक दिन में डेड़ लीटर ही दूद पी सकता है ज्यादा पिलाओगे दस थो जाएंगे उसको तट्टियां हो जाएंगे अब सुनो अब वो डेड़ दो लीटर तो पी सकता है या बच्छडे को दूद देड़ दो लीटर ही पिलाएंगे बाकी दूद मा को उसके थनों में ही छोड़ देंगे तो मा मर जाएगी क्योंकि दूद जो है ना वो प्रोटीन है और जब वो सूखेगा तो वही ट्यूमर में कनवर्ट होगा और कैंसर होगा और वो गाय मर ज कई बार क्या होता है ना मां जैसे वैसे गाय कोई मां है ना जन्म देते ही उसका बच्चा मर गया तो अंदाजा लगा लो उस मां को कितनी तकलीफ होती है उसका दूद नहीं निकलता वैसी गाय का बच्चा मर गया अब दूद तो बच्चे के लिए है वो तो मर गया आप तो निकालोगे नहीं क्योंकि आप नहतिक मानते हो अनहतिक मानते हो तो तो मर जाएगी इसलिए हमारे शास्त्रों में कहा गया कि बचले और बच्छिया के लिए वजन के अनुपात के हिसाब से दूद छोड़िये तो हमारे किसान अक्सर ये करते रहे कि एक थन का दूद अपने लिए तो ये बैलन्स की व्यवस्था है पूरा दूद निकलता भी रहे मां भी जिंदा रहे बचले भी जिंदा रहे बच्याभी जिंदा रहे अब क्या हुआ इस डेश में दूद है, दही है, मक्षन है, मठा है, घी है, ये कैल्शियम का सबसे बड़ा भंडार है, इसके अलावा है क्या आपके पास? दालों में प्रोटीन है, गेहूं में, चावल में कार्भो हाइडरेट्स वसा और दूसरी चीज़े हैं, कैल्शियम नहीं मिलेगा, हड़ी बनेग कि नहीं शरीर चलेगा नहीं, कैल्शियम का एक ही बंडार है, दूद और दूद की बने हुई चीज़ है, इसलिए भारतिय भोजन व्यवस्था में दूद सबसे महत्वपूर इस्थान पर है, और बच्चों के लिए तो सबसे बड़ा भोजन यही है, क्योंकि बढ़ते मास खाते हैं, गाय का मास खाते हैं, गाय के दूद में कैल्शियम हैं, गाय के शरीर में कैल्शियम हैं, उसके मास में बहुत कैल्शियम हैं, तो गाय का मास खाके कैल्शियम की पूर्ती कर लेते हैं, सूर का मास खाके और ज़्यादा कैल्शियम की पूर्ती हो जाती है, पो आप नहीं पिएंगे, जानवर मर जाएंगे, दूद नहीं निकालेंगे तो उनका, इसलिए दूद तो निकालेंगे, भैस में भी सामन रूप से दस बारे लीटर दूद होता है, एक दिन में उसके बच्छडे को डेड़ दो लीटर की ही जरूरत है, इससे जादा जरूरत है बागी तो निकालके आपके लिए ही है, अभी मैं चलते चलते आपको मेरा पता दे देता हूं, कभी भी आपके मन में सवाल आए तो आप पूछ सकते हैं, पतंजली योगपीट हरे द्वार, राजीव दिक्षित, पतंजली योगपीट हरे द्वार, आप मुझे पत्र लिक